स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग प्रश्नावली सात दशमलव एक के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में देखिए क्या कहा जा रहा है। कह रहा है निम्नलिखित बिंदुओं के युग्मों के बीच की दूरियां ज्ञात कीजिए। यहाँ पे हमें बिंदु दिए गए हैं और इन बिंदुओं के बीच की हमें दूरी निकालना है। तो स्टूडेंट्स, इसके लिए आप लोग फॉर्मूला समझ लीजिए। समझिए हमारे पास कोई बिंदु P है और ये जो बिंदु P है, इस बिंदु P का जो निर्देशांक है वो x1 और y1 है। और समझिए हमारे पास कोई दूसरा बिंदु है, ये जो दूसरा बिंदु है ये Q है, और जो बिंदु Q है इस बिंदु Q का निर्देशांक हमें दिया है x2 और y2 दिया गया है। अब हमें ये जो हमारा बिंदु P और Q है, हमें बिंदु P और Q के बीच की दूरी निकालनी है। तो बिंदु P और Q के बीच की दूरी निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला क्या होता है? Under root x two minus x one का होल स्क्वायर। देखिए x two minus x one का होल स्क्वायर, तो लिख लीजिए formula x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस लिखिए वाई टू, इसमें से हम इसको घटाएंगे तो y two minus y one का होल स्क्वायर। और इसी फॉर्मूले का यूज करेंगे हम लोग, और बिंदु जो हमारा P है और जो बिंदु हमारा Q है, इनके बीच की दूरी को हम लोग निकाल लेंगे। तो चलिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे हमें दिया गया है बिंदु, इसको हम लोग P, P मान लेते हैं और इसको हम लोग क्या मान लेंगे, Q मान लेंगे। तो जो हमारा बिंदु P है, बिंदु P का निर्देशांक x1 y1 हमें क्या दिया है, हमें टू थ्री दिया गया है। चलिए इसी तरीके से जो हमारा बिंदु Q है, Q क्या है, x2 y2। तो x2 y2 में क्या दिया, यहाँ पे देखिए फोर और वन दिया है। तो यहाँ से x1 हमारे पास टू हो गया, y1 three हो गया, और x2 की बात करें x2 four हो गया, y2 की बात करें तो y2 one हो गया। तो हमें इनके बीच की दूरी निकालनी है, तो दूरी क्या हो जाएगी, ये जो बिंदु P और Q है इनके बीच की दूरी क्या हो जाएगी, फॉर्मूला आप लोग यूज करिए। फॉर्मूला क्या होता है, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। वैल्यूज रख दीजिए स्टूडेंट्स। एक्स वन हमारे पास देखिए एक्स टू क्या है, एक्स टू का वैल्यू फोर है, तो यहाँ पर आप लोग फोर राइट कर दीजिए, फोर माइनस एक्स वन कितना है, यहाँ पे देखिए एक्स वन दो है, तो यहाँ पे लिख दीजिए टू, फोर माइनस टू का whole square plus y two का वैल्यू देखिए क्या है, वाई टू का वैल्यू वन है, तो यहाँ पे आप वन रख दीजिए, माइनस वाई टू का वैल्यू वन है तो हमने वन रखा, वाई वन देखिए कितना है, थ्री है, तो यहाँ पे आप थ्री रख दीजिए और इसका स्क्वायर लिखिए।
तो देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पर, आप लोग ध्यान से देखिए, सॉल्व कर लीजिए इसको। चार में से दो घटाएंगे तो दो हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो का square plus one minus three, तो वन में से थ्री घटाइएगा क्या हो जाएगा, माइनस टू, और माइनस टू का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर। इसको सॉल्व कर लीजिए स्टूडेंट्स, टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर हो जाएगा प्लस माइनस टू का स्क्वायर करिएगा तो माइनस टू इंटू में minus two minus minus plus हो जाएगा और दो दूनी चार हो जाएगा। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, प्लस फोर। तो यहाँ पे राइट कर दीजिए फोर। अब आप लोग देखिए चार को चार में जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, आठ। तो और यहाँ से देखिए आठ को हम लोग कैसे लिख सकते हैं, फोर इंटू में टू, और फोर का वर्गमूल हमारे पास क्या हो जाएगा, टू, और इसको हम हम लोग लिख देंगे टू अंडर रूट टू मात्रक। यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। चलिए हम लोग इसके सेकंड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं सेकंड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। आप लोग लिखना चाहते हैं तो राइट कर लीजिए। चलिए हम लोग इसके सेकंड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसके सेकंड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो यहाँ पर हमारे पास इसको आप P मान लीजिए, इसको आप Q मान लीजिए। तो P का निर्देशांक क्या है, देखिए एक्स वन वाई वन हमारे पास क्या दिया है, माइनस फाइव और सेवन है। और इसी तरीके से आप Q देखिए क्या है, एक्स टू वाई टू और एक्स टू वाई टू हमारे पास क्या है, माइनस वन थ्री। तो राइट कर दीजिए माइनस वन और यहाँ पे थ्री। बीच की दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, इनके बीच की दूरी क्या हो जाएगी, फॉर्मूला आप लोगों को याद हो गया होगा। लिखिए फॉर्मूला राइट कर लीजिए, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे आप लोग वैल्यूज रख दीजिए। एक्स टू का वैल्यू देखिए क्या है यहाँ पे, एक्स टू यही है माइनस वन, तो यहाँ पे आप राइट करिए माइनस वन। यहाँ पे देखिए माइनस चिन्ह है तो माइनस राइट कर दीजिए। एक्स वन का मान क्या है, माइनस फाइव है, तो यहाँ पे आप माइनस फाइव रखेंगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। यहाँ पे आपको ध्यान से सोचना था, क्या सोचना था, हमारे पास माइनस वन था और माइनस हमारे फॉर्मूले में है तो हमने माइनस राइट किया, और यहाँ पे एक्स वन का वैल्यू क्या है, माइनस फाइव, तो यहाँ पे हम लोग कुछ इस तरीके से लिखते हैं इस तरीके से लिखते हैं हम लोग। यहाँ पे माइनस वन है और ए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और कुछ इस तरीके से हो जाएगा, और यही हमने यहाँ पे डायरेक्टली लिख दिया। आगे देखिए वाई टू कितना है, वाई टू का वैल्यू थ्री है, तो यहाँ पे थ्री राइट करिए, minus y one, y one का वैल्यू क्या है सेवन है, तो यहाँ पे सेवन राइट कर दीजिए, इसका स्क्वायर हल कर लीजिए स्टूडेंट। देखिए क्या आता है, प्लस पाँच है माइनस वन है, तो प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस, पाँच में से एक घटाएंगे क्या हो जाएगा चार, तो यहाँ पे चार का स्क्वायर प्लस माइनस सात है प्लस तीन है तो माइनस सात, देखिए माइनस सात और प्लस तीन, तो माइनस सात प्लस तीन कितना हो जाएगा माइनस चार, तो माइनस चार राइट कर दीजिए यहाँ पे, माइनस चार का स्क्वायर कुछ इस तरीके से हो गया। अब यहाँ पे देखिए चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह, माइनस चार का स्क्वायर करेंगे तो भी सोलह हो जाएगा, और सोलह सोलह कितना हो जाएगा बत्तीस, बत्तीस को हम लोग क्या लिख सकते हैं दो गुणे सोलह, और सोलह का वर्गमूल ले लेंगे हो जाएगा चार, और यहाँ पे बचा अंडर रूट टू, तो हमारे पास क्या आ गया चार अंडर रूट टू मात्रक। यही हमारा क्या हो गया स्टूडेंट, देखिए यही हमारा आंसर हो गया। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने इसके सेकंड नंबर को सॉल्व किया। चलिए हम लोग इसके थर्ड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं इसके थर्ड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स थर्ड नंबर को आप लोग सॉल्व करिए, सॉल्व करने का प्रयास करिए। चलिए अब हम लोग इसके थर्ड नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं थर्ड नंबर का सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। हमारे पास P of x one y one क्या है, क्या दिया है ए बी, तो राइट कर लीजिए ए बी, और Q of x two y two का वैल्यू क्या है यहाँ पे देखिए माइनस ए और माइनस बी है, और हमें पी क्यू के बीच की दूरी निकालनी है, तो पी क्यू के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, इस बिंदु और इस बिंदु के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, यहाँ पे लिख लीजिएगा पी क्यू के बीच की दूरी, दूरी क्या हो जाएगी, फॉर्मूला आप लोग राइट करिए x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, वैल्यूज रख दीजिए। तो एक्स टू का वैल्यू क्या है आप लोग देख करके बताइए, एक्स टू का वैल्यू माइनस ए है, तो यहाँ पे राइट करिए माइनस ए, और एक्स वन का वैल्यू क्या है देखिए, एक्स वन का वैल्यू क्या है ए है, तो यहाँ पे आप ए राइट कर दीजिए, और इसका क्या हो जाएगा whole square plus y two, y two क्या है यहाँ पे देखिए माइनस बी, तो यहाँ पे हमने माइनस बी राइट किया, यहाँ पे माइनस है तो माइनस लिखिए, वाई वन का वैल्यू क्या है बी है, तो वाई वन का वैल्यू यहाँ पे बी राइट कर दीजिए, और इसको स्टूडेंट सब आप लोग हल करिए।
देखिए minus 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 A minus A कितना हो जाएगा, माइनस टू ए। तो यहाँ पे लिखिए माइनस टू ए का whole square plus minus B minus B, तो क्या हो जाएगा माइनस टू बी, समान चिन्ह है इसलिए जुड़ जाएंगे और स्क्वायर राइट कर दीजिए। अब देखिए क्या हो जाएगा, माइनस टू ए का स्क्वायर करेंगे, देखिए क्या हो जाएगा, माइनस टू ए का स्क्वायर करने का मतलब है माइनस टू ए को माइनस टू ए से मल्टीप्लाई कर दीजिए, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और दो दूनी क्या हो जाएगा चार, ए को ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर ए स्क्वायर। अब आगे देखिए यहाँ पे माइनस टू बी का स्क्वायर है तो इस तरीके से लिख लीजिए, माइनस टू बी को माइनस टू बी से मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, दो बी को दो बी से मल्टीप्लाई करेंगे, दो दूनी चार, बी का स्क्वायर, तो यहाँ पे राइट कर दीजिए फोर बी स्क्वायर। अब देखिए क्या हो जाएगा, फोर हमारा यहाँ पर भी है, फोर यहाँ पर भी है, तो फोर कॉमन कर लेंगे, तो फोर आप कॉमन कर लीजिए। देखिए फोर हमने कॉमन किया, फोर इस तरीके से हमारा कॉमन हुआ, तो यहाँ पे क्या बचा A square plus B square, और यहाँ से देखिए इस फोर को हम लोग अंडर रूट के बाहर लेकर के आएंगे, हो जाएगा two of A square twice times of under root A square plus B square, और यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा बिंदु ए बी और माइनस ए माइनस बी के बीच की दूरी हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स यही हमारा क्या हो गया, यही हमारा आंसर हो गया। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। स्टूडेंट्स आप लोग क्वेश्चन नंबर दो पे ध्यान से देखिए, क्वेश्चन नंबर दो को। तो देखिए क्वेश्चन नंबर दो में क्या कहा जा रहा है, आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। कह रहा कि बिंदुओं जीरो जीरो और छत्तीस पंद्रह के बीच की दूरियां ज्ञात कीजिए। क्या आप अनुच्छेद सात दशमलव दो में दिए दोनों शहरों ए और बी के बीच की दूरियां ज्ञात कर सकते हो? तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग सबसे पहले बिंदु जीरो जीरो और छत्तीस पंद्रह के बीच की दूरी को ज्ञात करते हैं। तो लिख लीजिए बिंदु बिंदुओं जीरो जीरो और छत्तीस पंद्रह के बीच की दूरी के बीच की दूरी क्या हो जाएगी। हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, फॉर्मूला राइट कर दीजिए, अंडर रूट X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स आप लोग वैल्यूज रख दीजिए। एक्स टू, एक्स टू क्या है, ए हमारा एक्स टू है, ए हमारा वाई टू है, ए हमारा क्या है, एक्स वन है और ए हमारा वाई वन। वैल्यू रख दीजिए, एक्स टू कितना है, छत्तीस है, तो यहाँ पे आप छत्तीस राइट करिए। एक्स वन कितना, ओ एक्स वन कितना है, देखिए एक्स वन जीरो है, तो छत्तीस माइनस जीरो का whole square plus Y two कितना है, वाई टू का वैल्यू पंद्रह है, तो यहाँ पे आप पंद्रह राइट कर दीजिए, माइनस वाई वन कितना है, जीरो है, तो यहाँ पे जीरो राइट करिए और इसको हल कर लीजिए। देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे हमारे पास छत्तीस का स्क्वायर प्लस पंद्रह का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, यही हो जाएगा स्टूडेंट्स। अब देखिए क्या हो जाएगा, छत्तीस का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा छत्तीस का स्क्वायर बारह सौ छियानवे, तो राइट कर दीजिए। छत्तीस का स्क्वायर हमने किया तो हमारे पास आ गया बारह सौ छियानवे और यहाँ पे पंद्रह है, पंद्रह का स्क्वायर कित-, करेंगे कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस। ऐड कर लीजिए, इसमें जोड़िए, देखिए क्या हो जाएगा, जोड़िए स्टूडेंट्स, देखिए क्या हो जाएगा। पाँच में छः जोड़ेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह के एक हासिल एक, और दो में हमने एक जोड़ा तीन, और तीन नौ बारह, बारह के दो हासिल एक, और यहाँ पे देखिए दो में हमने एक जोड़ा तीन, और तीन दो कितना हो जाएगा पाँच, और यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया वन, तो कितना हो गया पंद्रह सौ इक्कीस। और स्टूडेंट्स आप लोग देखिए जब हम लोग चालीस का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास सोलह सौ आता है, यानी कि चालीस से कम हम लोग उनतालीस पर चेक करेंगे तो देखिए क्या हो जाता है। हम लोग उनतालीस का स्क्वायर करें, देखिए हमारे पास क्या आता है, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी के एक हासिल आठ, और नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस आठ क्या हो जाएगा पैंतीस। नेक्स्ट देखिए तीन से हमने नाइन में मल्टीप्लाई किया तो तीन नौ सत्ताईस के सात हासिल दो, तीन त्रिक का नौ, दो ग्यारह, यहाँ पे क्या हो गया सात पाँच बारह के दो हासिल एक, और तीन में हमने एक जोड़ा चार, चार एक पाँच एक। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास पंद्रह सौ इक्कीस आ चुका है, यानी कि अगर हम लोग उनतालीस का स्क्वायर करते हैं तो हमारे पास पंद्रह सौ इक्कीस आता है। तो पंद्रह सौ इक्कीस का वर्गमूल क्या हो जाएगा थर्टी नाइन।
और मात्रक, यही हमारा क्या हो गया, यही हमारा इसका आंसर हो गया। स्टूडेंट्स, जो अनुच्छेद सात दशमलव दो दिया गया है, अनुच्छेद सात दशमलव दो में आप लोगों को करना क्या है, जो शहर ए दिया है और बी के बीच की दूरी हमें निकालनी है, तो कुछ इस तरीके से हमें दिया है क्वेश्चन में। यहाँ पे हमने क्वेश्चन नहीं लिया है, आप लोग बुक देखेंगे तो वहाँ से चीज़ें आप लोगों की समझ में आ जाएंगी। स्टूडेंट, यहाँ पर हमने आप लोगों के लिए क्वेश्चन राइट किया, जो हमारा सेवन पॉइंट अनुच्छेद सेवन पॉइंट टू है, सेवन पॉइंट टू से हमने यहाँ पे क्वेश्चन राइट किया। देख लीजिए सेवन पॉइंट टू में हमें क्या दिया है, एक शहर बी एक अन्य शहर ए से छत्तीस किलोमीटर पूर्व और पंद्रह किलोमीटर उत्तर की ओर है। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास कोई शहर ए है और ए जो शहर ए है, शहर ए से एक दूसरा शहर बी है और ये जो दूसरा शहर बी है, ये जो दूसरा शहर बी है, शहर ए से छत्तीस किलोमीटर पूर्व की ओर। आप लोग समझिए, ये जो ऊपर की दिशा होती है हमारी क्या होती है, उत्तर, नीचे क्या होती है, दक्षिण, और हमारा जो दाहिना हाथ होता है, दाहिने हाथ की साइड कौन सी दिशा होती है, पूरब, और बाएं हाथ की तरफ होती है पश्चिम दिशा, आप लोग जानते होंगे। तो यहाँ पे ए हमारी कौन सी दिशा है, पूर्व। तो शहर ए से जो शहर बी है कितना किलोमीटर पूर्व की दिशा में, छत्तीस किलोमीटर, तो यानी कि कुछ यहाँ पर। और देखिए पंद्रह किलोमीटर उत्तर की ओर है, तो यहाँ से पंद्रह किलोमीटर उत्तर कहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे कहीं हो जाएगा। तो इसकी जो दूरी है यहाँ से यहाँ तक की कितना है, पंद्रह किलोमीटर, और यहाँ की जो दूरी है कितना है, छत्तीस किलोमीटर। अब अगर हम लोग इसका निर्देशांक लिखना चाहें यहाँ से, तो ये जो शहर हमारा ए है, शहर ए का निर्देशांक क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि एक्स एक्सिस पे चली गई दूरी कितना है, जीरो, और वाई एक्सिस पे चली गई दूरी कितना है, जीरो। और यहाँ पे अगर हम लोग बी के निर्देशांक को लिखना चाहें तो बी का निर्देशांक क्या हो जाएगा, आप लोग सोच देखिए स्टूडेंट्स, हमें यही दूरी ए से बी के बीच की दूरी ही बतानी है, तो इस दूरी को बताने के लिए हम लोग पाइथागोरस प्रमेय का भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि देखिए यहाँ पर हमारे पास एक समकोण बन रहा है और ये जो समकोण बन रहा है इसमें यहाँ पे 90 डिग्री बनेगा, तो ए भुजा कर्ण हो जाएगी। और पाइथागोरस प्रमेय से हम जानते हैं ये जो हमारा ए बी का स्क्वायर है, इस, इसको भी लिख लीजिए, जो हमारा ए बी का स्क्वायर है वो बराबर हो जाएगा किसके, इसके स्क्वायर के, यानी कि छत्तीस का स्क्वायर प्लस ये जो यहाँ पे कोई नाम दे देते हैं हम लोग, चलिए हमने इसको नाम दिया सी, तो बीसी के स्क्वायर के, तो बीसी कितना है, पंद्रह है, पंद्रह का स्क्वायर करेंगे, छत्तीस का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा, छत्तीस का स्क्वायर करेंगे तो पंद्रह इक्कीस, और पंद्रह का स्क्वायर करेंगे तो दो सौ पच्चीस, और पंद्रह सौ इक्कीस प्लस दो सौ पच्चीस कितना हो जाएगा, ऐड कर लीजिए, हमने पाँच में एक जोड़ा क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, तो राइट करिए छः, दो में दो जोड़ा कितना हो गया चार, और यहाँ पे दो में पाँच जोड़ा, पाँच में एक जोड़ा छः, और दो में हमने दो जोड़ा कितना हो गया चार, और फिर दो पाँच क्या हो जाएगा सात, और यहाँ पे क्या हो जाएगा छत्तीस का स्क्वायर क्या होता है स्टूडेंट, बारह सौ छियानवे, क्या होता है बारह सौ छियानवे, यहाँ पे हमने गलत राइट कर दिया, तो यहाँ पे आप राइट करिए बारह सौ छियानवे, बारह सौ छियानवे ऐड कर लीजिए। पाँच में छः जोड़ा कितना हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह के एक हासिल कितना हो जाएगा एक, और दो में हमने एक जोड़ा तीन, तीन में नौ जोड़ा क्या हो जाएगा बारह, बारह के दो हासिल एक, और दो में हमने एक जोड़ा तीन, तीन दो क्या हो जाएगा पाँच, और यहाँ पे आ गया ये कितना आ गया पंद्रह सौ इक्कीस। तो ए बी का स्क्वायर हमारे पास कितना आ गया पंद्रह सौ इक्कीस, और यहाँ से देखिए हमारे पास क्या हो जाएगा ए बी, ए बी क्या हो जाएगा, ए बी हमारे पास हो जाएगा थर्टी नाइन। तो इसको हमने पाइथागोरस प्रमेय से सॉल्व किया है, लेकिन हम लोग यहाँ पे दूरी निकालेंगे और इसके लिए हमारा जो दूरी का फॉर्मूला होता है हम लोग उस मेथड से सॉल्व करते हैं। चलिए हम लोग उस मेथड को अप्लाई करते हैं। इस तरीके से आप लोग सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे हम लोग दूरी वाला फॉर्मूला कैसे अप्लाई कर सकते हैं आप लोग इसको भी सीख लीजिए। समझिए यहाँ पे ए जो हमारा ए है इसका निर्देशांक क्या हो जाएगा जीरो जीरो। अगर हम लोग बी के निर्देशांक की बात करें तो भुज कितना, देखिए यक्स अक्ष पे चली गई दूरी हमारी भुज होती है, यक्स अक्ष पे चली गई दूरी छत्तीस किलोमीटर है, वाई अक्ष पे चली गई दूरी कितना है देखिए पंद्रह किलोमीटर, तो यहाँ पे पंद्रह राइट कर दीजिए। देखिए अब बन गया ना, देखिए X one Y one X two Y two, तो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे स्टूडेंट्स, और जो ए बी है ए बी के बीच की दूरी हमारी क्या हो जाएगी, देखिए X two minus X one करिए तो छत्तीस माइनस जीरो करेंगे whole square plus Y two minus Y one, Y two minus Y one पंद्रह माइनस जीरो करेंगे और इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा थर्टी नाइन किलोमीटर। तो my dear student इस तरीके से हमने इसको सॉल्व किया, आप लोग सॉल्व कर सकते हो इस तरीके से। चलिए अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और देखते हैं हमारा जो अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन का सॉल्यूशन क्या होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, निर्धारित कीजिए कि क्या बिंदु वन फाइव टू थ्री और माइनस टू माइनस इलेवन संरेखी हैं। हमें दिखाना है, समझिए हमारे पास बिंदु एक बिंदु ए है पी, ये बिंदु P है और इसका निर्देशांक क्या दिया, वन फाइव। दूसरा बिंदु में कुछ इस तरीके से दिया है, बिंदु में क्या दिया है, टू थ्री, ठीक है। ये जो बिंदु में दिया क्या दिया है, टू थ्री, और इसको हमने नाम दिया क्या, क्यू। चलिए इसको हमने नाम दिया क्यू। ये हमारा बिंदु कुछ यहाँ पे है और एक हमारा अगला बिंदु है, और बिंदु क्या है अगला, इसको हम मान ले रहे हैं आर। आर का निर्देशांक क्या दिया, माइनस टू इलेवन। कुछ इस तरीके से है, यहाँ पे बिंदु है। तो हमें दिखाना है कि ये जो बिंदु हैं ये संरेख हैं। क्या दिखाना है, संरेखी दिखाना है। तो संरेखी दिखाने के लिए स्टूडेंट्स हमें क्या दिखाना पड़ेगा, अगर हम दिखा दें कि इससे, यानी कि ये जो तीन बिंदु हैं, तीन बिंदुओं को मिलाने से हमारी आकृति क्या बनती है, त्रिभुज। तीन बिंदुओं को जब मिलाते हैं तो त्रिभुज बनता है। कोई दूसरी आकृति भी बन सकती है, तीन बिंदु से हमारा एक लाइन भी बन सकता है। तो अगर हम लोग यहाँ से जो हमारा त्रिभुज बन रहा है इसके क्षेत्रफल को हम शून्य दिखा दें, क्या दिखा दें, ये जो तीन बिंदु हैं, तीन बिंदुओं से बनने वाला जो त्रिभुज है इसके क्षेत्रफल को अगर हम शून्य दिखा दें तो यहाँ पर ये जो बिंदु हैं हमारे संरेख क्या हो जाएंगे, सिद्ध हो जाएंगे। तो इसके लिए हम लोग त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला यूज करते हैं। त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला यूज करते हैं, लिख लीजिए त्रिभुज का क्षेत्रफल फॉर्मूला यूज करते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, one upon two x one of y two minus y three, next plus लिखिए, यहाँ पे लिखना है आपको एक्स टू, तो यहाँ पे एक्स टू लिखा, यहाँ से आपका वाई थ्री से स्टार्ट होगा, साइक्लिक क्रम में चलेगा, y three minus y one plus. अब यहाँ पे आप एक्स थ्री लिखिए, तो एक्स थ्री आपने यहाँ पर राइट किया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, y one minus y two. तो इस तरीके से आप लोग वैल्यूज रख दीजिए, x one y one z one, x one y one, यहाँ पे x one x two x three y one y two y three का मान आप लोग रखिए और इसको सॉल्व कर लीजिए। तो एक्स वन का वैल्यू क्या है यहाँ पे देखिए वन है, तो यहाँ पे हमने वन लिखा। अब अगर जीरो आ जाएगा, इसका जो क्षेत्रफल है ये हम क्या निकाल रहे हैं, क्षेत्रफल, अगर जीरो आ जाएगा तो ये बिंदु क्या हो जाएंगे, संरेख। संरेख सिद्ध होने का मतलब है जो बिंदु है एक लाइन में है, एक रेखा में, ठीक स्टूडेंट। तो देखिए यहाँ पे एक्स वन का वैल्यू क्या है, वन है, y two minus y three, y two कितना है यहाँ पे देखिए, वाई टू हमारा थ्री है, तो वाई टू का वैल्यू यहाँ पे हमने राइट किया। वाई थ्री देखिए कितना है, वाई थ्री का वैल्यू माइनस इलेवन है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। फिर देखिए यहाँ पे एक्स टू और एक्स टू क्या है, टू है, तो यहाँ पे आप टू राइट कर लीजिए। एक्स टू का वैल्यू हमने टू राइट किया। आगे वाई थ्री, वाई थ्री का वैल्यू यहाँ पे देखिए क्या है, माइनस इलेवन है, तो यहाँ पे minus eleven minus Y one और वाई वन देखिए क्या है, फाइव है, तो यहाँ पे फाइव राइट कर दीजिए। आगे देखिए क्या हो जाएगा, एक्स थ्री और एक्स थ्री का वैल्यू क्या है, माइनस टू, तो यहाँ पे आप माइनस टू राइट कर दीजिए। और आगे देखिए क्या है, Y one minus Y two, तो वाई वन का वैल्यू क्या है, फाइव है और वाई टू का वैल्यू थ्री है, तो फाइव माइनस थ्री राइट करके इसको सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व करिए, ग्यारह प्लस तीन क्या हो जाएगा, चौदह, और चौदह को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा चौदह। आगे देखिए माइनस ग्यारह माइनस पाँच, तो माइनस ग्यारह माइनस पाँच क्या हो जाएगा, माइनस सोलह, और माइनस सोलह को दो से मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, माइनस बत्तीस। आगे देखिए स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे पाँच माइनस तीन और पाँच में से तीन घटाएंगे दो हो जाएगा, और दो को माइनस दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो दूनी चार, क्या हो जाएगा, माइनस दो इंटू में दो, और यहाँ पे चिन्ह है प्लस। हल कर लीजिए इसको, देखिए क्या हो जाएगा, वन अपॉइंट टू, और यहाँ से क्या हो जाएगा, चौदह प्लस माइनस माइनस हो जाएगा बत्तीस, और दो दूनी चार माइनस चार हो गया। अब देखिए क्या हो गया, माइनस बत्तीस और माइनस चार, तो माइनस बत्तीस चार क्या हो जाएगा, माइनस छत्तीस, माइनस छत्तीस प्लस चौदह क्या हो जाएगा, माइनस बाईस। यहाँ पे माइनस बाईस कर दीजिए और देखिए क्या हो जाएगा, माइनस ग्यारह। स्टूडेंट देखिए इनका जो क्षेत्रफल है वो क्षेत्रफल जीरो नहीं है। इन बिंदुओं को मिलाकर के हमने एक त्रिभुज बनाया और जो त्रिभुज है उसका क्षेत्रफल जीरो नहीं है। इसका मतलब यहाँ पे ये जो बिंदु हमें दिए गए हैं ये संरेख नहीं है, तो लिख दीजिए संरेख नहीं है, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ये जो तीन बिंदु हमें दिए गए हैं संरेख नहीं है। स्टूडेंट्स इसको आप लोग एक तरीके से और सॉल्व कर सकते हो। दूसरा तरीका हमारा क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पे जो बिंदु P है Q है, इनके बीच की दूरी आप निकालिए। इनके बीच की दूरी क्या आनी चाहिए, जीरो। इसके बीच की दूरी निकालिए वो भी जीरो आनी चाहिए। इसके बीच की दूरी निकालिए वो भी जीरो। अगर तीनों केस में वैल्यूज जीरो आ रही हैं तो संरेख होगा, अदरवाइज संरेख नहीं होगा। तो वैसे तो हमने सिद्ध कर दिया संरेख नहीं है, आप लोग ऐसे भी ट्राई कर सकते हो। चलिए आप लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारे नेक्स्ट नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स आप लोग क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़िए, हमने थर्ड नंबर को सॉल्व किया। आप लोग क्वेश्चन नंबर फोर को पढ़िए और इसको सॉल्व करिए।
तो क्वेश्चन पढ़िए स्टूडेंट, कह रहा जांच कीजिए कि क्या बिंदु, यहाँ पे हमें बिंदु दिया है, क्या है फाइव माइनस टू, ठीक है, और एक दूसरा बिंदु दिया है सिक्स फोर, तो हमने इसको ले लिया क्या सिक्स फोर हमें दिया है, और नेक्स्ट सेवन माइनस टू, तो इसको हमने लिया सेवन माइनस टू, और इसको आप मान लीजिए पी, इसको ले लीजिए क्यू और इसको ले लीजिए आर। तो तीनों बिंदुओं को मिलाकर के एक त्रिभुज बना दीजिए, तो हमारा त्रिभुज कुछ इस तरीके से बन रहा है, ठीक है। और हमें दिखाना क्या है, एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं, हमें दिखाना है कि ये जो बिंदु हैं एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि इसको हम लोग समद्विबाहु त्रिभुज कैसे दिखा सकते हैं। समद्विबाहु त्रिभुज के होने के लिए क्या होना चाहिए, कोई भी दो भुजा बराबर होनी चाहिए। त्रिभुज की कोई भी दो भुजा, त्रिभुज की कोई भी दो भुजा बराबर होनी चाहिए। अगर त्रिभुज की कोई भी दो भुजा बराबर हो गई तो त्रिभुज कैसा हो जाएगा, समद्विबाहु। अब यहाँ पे देखिए एक त्रिभुज हमारा पी क्यू आर है, हम लोग इन यहाँ पे जो साइड है इसके साइड से निकालेंगे, पी क्यू के बीच की दूरी निकालेंगे, क्यू आर के बीच की दूरी निकालेंगे और पी आर के बीच की दूरी निकालेंगे। अगर बीच की दूरियां कोई दो दूरी बराबर आ गई तो ये सिद्ध हो जाएगा कि यहाँ पे ये जो त्रिभुज पी क्यू आर है, ये जो बिंदु हमें दिया है पी क्यू आर, ये क्या है, समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो इतनी बात स्टूडेंट्स आप लोग समझ गए होंगे। चलिए हम लोग बीच की दूरी का सूत्र यूज करते हुए बीच की दूरी निकालते हैं। तो बिंदु में पी क्यू क्या दिया, राइट कर लीजिए। पी ऑफ इसको हम ले ले रहे हैं X one Y one, X one Y one क्या दिया है फाइव माइनस टू। आगे देखते हैं क्यू, क्यू में क्या दिया है एक्स टू वाई टू, क्या है सिक्स फोर। आर देख लीजिए क्या है, इसको हम लेते हैं एक्स थ्री वाई थ्री, बिंदु क्या है सेवन माइनस टू। और चलिए अब हम लोग पी क्यू के बीच हम लोग ए वाली साइड निकालते हैं। तो इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, इनके बीच की दूरी निकाल लेते हैं। तो इनके बीच की दूरी क्या हो जाएगा, पी क्यू क्या हो जाएगा। देखिए हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, फॉर्मूला क्या होता है, लिख लीजिए formula X two minus X one X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। तो वैल्यूज रख दीजिए स्टूडेंट्स। एक्स टू क्या है यहाँ पे देखिए, एक्स टू क्या है, सिक्स है, तो यहाँ पे सिक्स लिखिए, माइनस एक्स वन यहाँ पे फाइव है, तो यहाँ पे आप फाइव लिख दीजिए, इसका स्क्वायर प्लस वाई टू देखिए कितना है, वाई टू देखिए, वाई टू का वैल्यू फोर है, तो यहाँ पे फोर राइट करिए, माइनस वाई वन कितना है, माइनस टू है, तो माइनस टू यहाँ पे लिखेंगे, माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, और यहाँ पे हो जाएगा टू का स्क्वायर। हल कर लीजिए स्टूडेंट, देखिए क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस फाइव करेंगे तो वन होगा, वन का स्क्वायर, फोर प्लस टू करेंगे कितना हो जाएगा सिक्स, तो सिक्स का स्क्वायर यही होगा। तो देखिए छठवा का छत्तीस प्लस एक का स्क्वायर करेंगे सैंतीस, तो हमारे पास क्या आ गया अंडर रूट सैंतीस। तो हमारे पास पी क्यू क्या आ गया, पी क्यू आ गया अंडर रूट सैंतीस। चलिए इसी तरीके से हम लोग क्यू आर निकालते हैं। देखिए हमारा क्यू आर क्या हो जाएगा, क्यू आर देखिए क्या हो जाएगा, फॉर्मूला यूज करिए। देखिए X two minus X one, तो इसके लिए एक्स टू क्या हो जाएगा, तो देखिए क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, अब क्यू आर के लिए यहाँ पे देखिए एक्स टू ए हो जाएगा, तो सेवन माइनस सिक्स कर दीजिए, X two minus X one, तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा सेवन माइनस सिक्स का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे देखिए माइनस टू में से माइनस फोर घटा देंगे, तो लिखिए माइनस टू माइनस फोर यही हो गया, इसका स्क्वायर कर दीजिए, तो सॉल्व कर लीजिए इसको, देखिए क्या हो जाएगा, सात में से छः घटाएंगे कितना हो जाएगा वन, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर प्लस यहाँ पे देखिए माइनस दो है माइनस चार है, माइनस दो माइनस चार कितना हो जाएगा माइनस सिक्स, और माइनस सिक्स का स्क्वायर करेंगे क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, और यहाँ पे छत्तीस प्लस वन, वन का स्क्वायर करेंगे वन ही हो जाएगा, छत्तीस प्लस वन क्या हो जाएगा थर्टी सेवन। तो स्टूडेंट्स यहाँ से देखिए Q R is equal to thirty seven, under root thirty seven, और P Q is equal to thirty seven आ गया। आप इसको मान लीजिए समीकरण एक और इसको मान लीजिए समीकरण दो। अब यहाँ से समीकरण एक और दो से हमें क्या दिख रहा है, आप लोग ध्यान से देखिए, जो हमारा पी क्यू, हमने कहा कि कोई भी दो साइड्स हमारे बराबर आनी चाहिए, तो ए वाली जो हमारी साइड है वो बराबर हो गई इस साइड के, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ये जो बिंदु हमें दिए गए हैं, जो बिंदु हमारा पी क्यू आर है, ये किसके बिंदु हैं, एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो लिखिए लिखिए, चलिए हम यहाँ पे राइट कर देते हैं। लिखिए समीकरण एक तथा दो से दो से यह स्पष्ट होता है कि यह स्पष्ट होता है कि बिंदु P क्या है? फाइव माइनस टू, क्यू क्या है? सिक्स फोर, सिक्स फोर तथा बिंदु आर, बिंदु आर क्या है? सेवन माइनस टू एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं, एक समद्विबाहु त्रिभुज के शीर्ष हैं, त्रिभुज के शीर्ष हैं। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन नंबर फोर को सॉल्व किया। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। चलिए हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। तो स्टूडेंट्स ये रहा आप लोगों के सामने अगला प्रश्न। आप लोग प्रश्न को पढ़िए और सॉल्व करने की कोशिश करिए इसको। देखिए क्या, क्या कहा जा रहा है इसमें, किसी कक्षा में चार मित्र बिंदु ए, बी और सी डी पर बैठे हुए हैं, जैसा कि आकृति 7.8 में दिखाया गया है। यहाँ पे देखिए आकृति 7.8 हमारे पास यहाँ पे बना हुआ है और कोई क्लास है जिसमें चार मित्र हैं। बिंदु ए यहाँ पर बैठे हुए हैं, बिंदु बी यहाँ पर बैठे हुए हैं, बिंदु सी यहाँ पर बैठे हुए हैं और बिंदु डी पर कोई दूसरा मित्र बैठा हुआ है यहाँ पर। चंपा और चमेली कक्षा के अंदर आती हैं। अब यहाँ से चंपा और चमेली इस कक्षा के अंदर आती हैं और कुछ मिनट तक देखती हैं, आई और कुछ मिनट तक देखती हैं, कुछ मिनट तक देख रही हैं और उसके बाद क्या करती हैं, ये चंपा हो गई, ये समझिए चमेली हो गई, ये दोनों लोग क्लास में आई और देखती हैं।
अंदर आती है कुछ मिनट तक देखने के बाद चंपा चमेली से पूछती है, क्या तुम नहीं सोचती हो कि ए बी सी डी एक वर्ग है? यहाँ पे ये जो समझिए क्या है, चंपा है और ये क्या है, चमेली है। अब ये जो चंपा है वो चमेली से पूछती है, क्या तुम नहीं सोचती हो कि ए बी सी डी एक वर्ग है? क्या है यहाँ पे ये जो बिंदु है ए बी सी डी एक वर्ग है, ऐसा उनसे पूछ रही है। तो चमेली इससे सहमत नहीं है। चंपा पूछ रही है चमेली से और चमेली क्या है, सहमत नहीं है। दूरी सूत्र का प्रयोग करके बताइए कि इनमें कौन सही है। हमें बताना है कि इन दोनों में से कौन सही है। तो चलिए स्टूडेंट्स इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो बिंदु है, अब आप लोग फोकस करिए इस पर, क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर ये जो बिंदु हमें दिए गए हैं, इस बिंदु का निर्देशांक क्या होगा देखिए। अगर हम लोग बिंदु ए के निर्देशांक की बात करें तो बिंदु ए का निर्देशांक क्या हो जाएगा, तो देखिए क्या हो जाएगा बिंदु ए का निर्देशांक, एक्स अक्ष पर चली गई दूरी। देखिए एक्स अक्ष पर बिंदु ए के लिए हम कितना चल रहे हैं, तीन यूनिट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री, और क्या हो जाएगा देखिए वाई अक्ष पर कितना चल रहे हैं, चार। तो निर्देशांक क्या हो गया थ्री फोर। बी के लिए देखिए, बी के लिए हम एक्स अक्ष पर कितनी दूरी चल रहे हैं, छः यूनिट। तो यहाँ पे लिख दीजिए छः, और वाई अक्ष पर कितना है, सात है। तो इसका निर्देशांक हो गया सिक्स सेवन। और बिंदु सी के लिए देखिए क्या होगा, एक्स अक्ष पर नौ यूनिट चल रहे हैं, वाई अक्ष पर देखिए हम कितना यूनिट चल रहे हैं, चार यूनिट। इसी तरीके से डी पर देखिए, डी के लिए कितना यूनिट, छः। इस तरीके से देखिए ना, छः पर है डी, और इधर कितना पर, कितने पर है, वन पर, वन लिख दीजिए। अब देखिए इन बिंदुओं को आप मिला दीजिए, मिला दीजिए। अब हमें वर्ग दिखाना है तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो इनके बीच की दूरियाँ हैं इन दूरियों को निकालेंगे और सारी दूरी अगर हमारी बराबर आ जा रही है, यानी कि इनके बीच की दूरी बराबर इनके बीच की दूरी बराबर इनके बीच की दूरी बराबर, सारी दूरियाँ बराबर आ रही हैं, तो इससे क्या सिद्ध हो जाएगा कि ये जो आकृति बन रही है एक वर्ग की आकृति है। चलिए स्टूडेंट हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ए बी के बीच की दूरी निकालते हैं।
तो देखिए ए बी के बीच की दूरी हमारी क्या हो जाएगी, फॉर्मूले का यूज करिए, फॉर्मूला आप लोगों को याद ही हो गया होगा, तो डायरेक्टली यूज करिए। छः में से तीन घटाइए कितना हो जाएगा, तीन, स्क्वायर कर दीजिए प्लस यहाँ से सेवन में से फोर घटाइए क्या हो जाएगा, सेवन में से फोर घटाएंगे थ्री, तो थ्री का स्क्वायर कर दीजिए। देखिए X two minus X one का होल स्क्वायर हमने किया, Y two minus Y one का होल स्क्वायर किया, तीन त्रिक का क्या हो जाएगा नौ, और यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन त्रिक का नौ और नौ नौ क्या हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह को लिख सकते हैं नौ गुणे दो और नौ का वर्गमूल ले लेंगे क्या हो जाएगा तीन, और यहाँ पे हो जाएगा अंडर रूट टू। तो हमारे पास ए बी के बीच की दूरी कितनी आ गई, थ्री अंडर रूट टू मात्रक। आगे देखिए अब हम लोग बी सी के बीच की दूरी निकालेंगे, तो बी सी के लिए देखिए क्या हो जाएगा, फॉर्मूला यूज करिए। देखिए इसके लिए एक्स टू हमारा ए हो जाएगा, तो X two minus X one करिए, नाइन माइनस सिक्स कर दीजिए, तो नाइन माइनस सिक्स करेंगे थ्री हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर कर दीजिए। यहाँ से फोर माइनस सेवन करिए, तो फोर माइनस सेवन करें क्या हो जाएगा माइनस थ्री, और यहाँ पे हो जाएगा स्क्वायर। हल कर लीजिए, तीन तरीका का हो जाएगा नौ, और माइनस तीन का स्क्वायर करेंगे तब भी आ जाएगा नौ, और नौ नौ क्या हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह को लिख सकते हैं नौ गुणे दो, और नौ को अंडर रूट नौ को यहाँ पे देखिए क्या लिख सकते हैं थ्री अंडर रूट टू मात्रक। तो इस तरीके से देखिए हमारे पास बी सी कितना आ गया थ्री रूट टू। चलिए हम लोग आगे देखते हैं, हमने बी सी निकाला, अब हम लोग सी डी निकालते हैं। तो देखिए हमारा सी डी क्या हो जाएगा, फॉर्मूला यूज कर लीजिए, सी डी छः में से नौ घटाइए कितना हो जाएगा माइनस तीन, और माइनस तीन का हो जाएगा स्क्वायर प्लस लिखिए। यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे देखिए वन है, वन में से फोर घटाएंगे तो वन में से फोर घटाइए कितना हो जाएगा माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर। अब माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन हो जाएगा, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे नाइन हो जाएगा, और नाइन इंटू टू करेंगे क्या करेंगे नाइन इंटू टू, और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं थ्री रूट टू मात्रक। चलिए हम लोग यहाँ पे ये जो डी ए है डी ए भी निकाल लेते हैं, लिख लीजिए डी ए क्या होगा। तो देखिए स्टूडेंट्स फॉर्मूले का यूज कर दीजिए, डी ए अब एक्स टू ए हो जाएगा तो तीन में से छः घटाइए, तीन में से छः घटाएंगे तो क्या हो जाएगा माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस इसमें से इसको घटाइए, फोर में से वन घटाएंगे तो फोर में से वन घटाएंगे कितना हो जाएगा थ्री का स्क्वायर, और यहाँ से देखिए तीन त्रिक का हो जाएगा नौ प्लस तीन त्रिक का हो जाएगा नौ, और नौ नौ क्या हो जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह को कैसे लिख सकते हैं थ्री अंडर रूट टू मात्रक। तो स्टूडेंट्स यहाँ से आप लोग देख रहे हैं जितने भी हमारे साइड्स हैं सारे साइड्स की जो लंबाई आई है वो कितनी आई है थ्री रूट टू थ्री रूट टू और क्या आई है? Three root two, three root two. और जो हमारा वर्ग होता है, वर्ग की सभी भुजाएँ क्या होती हैं? बराबर होती हैं। तो यहाँ से निष्कर्ष हमारा क्या निकला कि ये जो चंपा है, देखिए चंपा चमेली से पूछती है क्या तुम नहीं सोचती हो कि ए बी सी डी एक वर्ग है? चमेली इससे सहमत नहीं है। दूरी सूत्र का प्रयोग करके बताइए इनमें से कौन सही है। तो हमने दूरी सूत्र का प्रयोग किया और हमने सॉल्व किया, तो हमें पता चला कि यहाँ पे ये जो आकृति बन रही किसकी बन रही है? एक वर्ग की बन रही है। तो वर्ग की बन रही कौन सही है? चंपा। लिखिए अतः चंपा सही है। कौन सही है? चंपा सही है, क्योंकि जो हमारी सारी साइड्स हैं क्या आई हैं? एक समान आई हैं। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर फाइव को सोल्व किया। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। अगला क्वेश्चन आप लोग देखिए स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए क्या कहा जा रहा है। निम्नलिखित बिंदुओं द्वारा बनने वाले त्रिभुज का प्रकार यदि कोई है तो बताइए, तथा जो उत्तर है उत्तर के लिए कारण भी देना है। तो यहाँ पर आप लोग फर्स्ट नंबर को देखिए, फर्स्ट नंबर में क्या कहा जा रहा है। चलिए हम लोग फर्स्ट नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। तो बिंदुओं में क्या दिया है? Minus one, minus two, right कर लीजिए। चलिए हम लोग चतुर्भुज बिंदु लिख लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से हमारा बिंदु दिया है और जो बिंदु दिया हम लोग इसको राइट कर लेते हैं। यहाँ पर जो बिंदु में दिया क्या दिया? माइनस वन और माइनस टू दिया है। और ये जो बिंदु है हमारा क्या है? वन जीरो। जिस तरीके से दिया है उसी तरीके से लिखना है, वन जीरो। आप लोग या तो इस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं, इस तरीके से ऐसे, या फिर इस तरीके से। तो वन जीरो लिखा हमने। आगे देखिए माइनस वन टू, तो यहाँ पे माइनस वन टू राइट कर दीजिए। और आगे देखिए माइनस थ्री जीरो, तो यहाँ पे हमने माइनस थ्री जीरो राइट किया। अब इनको बिंदुओं को मिला दीजिए, तो हमने इसको इससे मिला दिया और इसको हमने इससे मिला दिया, इसको हमने इससे मिला दिया, इसको हमने इससे मिला दिया। अब देखिए स्टूडेंट्स, हम लोग इनके बीच की दूरी निकालेंगे। इसके बीच की दूरी ए निकालेंगे, ए दूरी निकालेंगे और ए दूरी निकालेंगे, इसके बाद ए दूरी निकालेंगे। और उसी के आधार पर हम लोग बता सकते हैं कि आकृति हमारी कैसी बन रही है।
चतुर्भुज है या नहीं हमें इसको भी बताना है, और अगर चतुर्भुज है तो किस प्रकार का चतुर्भुज बन रहा है हमें इसको भी बताना है। तो चलिए हम लोग सॉल्व करते हैं। इसको नाम दे दीजिए पी क्यू आर और एस। तो चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो पी क्यू के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, देखिए यहाँ पे पी क्यू है, पी क्यू के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, बीच की दूरी के लिए आप लोग फॉर्मूला अप्लाई करिए, इसमें से इसको घटाइए। देखिए x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर हमारा फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला आप लोगों को याद हो गया होगा। अब इसको फास्टली आप लोग अप्लाई करिए, वन माइनस वन करिए, वन माइनस वन, जबकि यहाँ पे माइनस वन है तो माइनस वन आएगा तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस। आगे देखिए यहाँ पे है जीरो, यानी कि वाई टू क्या है जीरो, तो जीरो माइनस क्या करेंगे वाई वन, वाई वन का वैल्यू माइनस टू है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे स्क्वायर। हल कर लीजिए, हल करिए, देखिए क्या हो जाएगा। यहाँ पे हमारा वन माइनस वन, यहाँ पे वन लिखिए, वन वन हो जाएगा टू और टू का स्क्वायर करेंगे फोर, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू टू ज़ा फोर, तो फोर आ गया। फोर में हमने फोर को ऐड किया एट हो जाएगा, और एट को हम लोग कैसे लिख सकते हैं टू इंटू में फोर, और फोर का हमने वर्गमूल लिया तो हमारे पास क्या आ गया टू रूट टू। यहाँ की जो दूरी हमारी क्या आ गई टू रूट टू। चलिए अब हम लोग इसके बीच की दूरी निकालते हैं, हम लोग क्यू आर निकाल लेते हैं। देखिए क्यू आर हमारा क्या हो जाएगा, क्यू आर एक्स टू यही होगा तो माइनस वन यहाँ पे लिखिए माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए वन है तो फॉर्मूले में माइनस होता है तो माइनस वन हो जाएगा। स्क्वायर कर दीजिए प्लस, यहाँ पे देखिए y two minus y one, तो वाई टू क्या है टू है, वाई वन क्या है जीरो है, तो इसको राइट कर दीजिए और हल करिए। Minus one minus one minus two, minus two का स्क्वायर करेंगे तो प्लस फोर हो जाएगा, और यहाँ से भी क्या हो जाएगा प्लस फोर, दो दूनी चार होगा ना, तो यहाँ से चार चार क्या हो जाएगा आठ, और आठ को हम लोग क्या लिख सकते हैं दो गुणे चार, और यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा टू रूट टू। ए वाली साइड भी हमारे पास क्या आ गई टू रूट टू। चलिए अब हम लोग इस साइड को निकालते हैं आर एस को, तो देखिए हमारा आर एस क्या हो जाएगा। अब ए हमारा एक्स टू होगा वाई टू होगा, और ए क्या हो जाएगा एक्स वन वाई वन, तो घटाइए minus three minus one, minus three minus, और यहाँ पे माइनस होता ही है फॉर्मूले में, तो यहाँ पे माइनस वन है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस लिखिए। अब देखिए क्या हो जाएगा, जीरो माइनस टू, तो यहाँ पे आप जीरो माइनस टू कर दीजिए, इसका स्क्वायर हल कर लीजिए इसको, minus three minus three plus one क्या हो जाएगा माइनस टू, और माइनस टू का हमने स्क्वायर किया तो क्या हो जाएगा फोर। आगे देखिए यहाँ पे राइट करिए प्लस जीरो माइनस टू है तो जीरो माइनस टू करेंगे तो माइनस टू आएगा, माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा फोर। और यहाँ से देखिए चार प्लस चार क्या हो गया आठ, और आठ को हम लोग लिख सकते हैं दो गुणे चार, और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं टू अंडर रूट टू। तो स्टूडेंट देखिए ए वाली साइड भी हमारे पास क्या आ गया टू रूट टू। चलिए अब हम लोग देखिए हमने आर एस निकाला, अब हम लोग एस पी निकालेंगे, तो देखते हैं हमारा एस पी क्या हो जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं एस पी क्या हो जाएगा। हम लोग एक इरेज कर दे रहे हैं इसको। तो चलिए हम लोग एस पी निकालते हैं, देखते हैं एस पी क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ए हमारा X two Y two X one Y one कुछ इस तरीके से होगा। तो आप इसमें से इसको घटाइए, माइनस वन, यहाँ पे लिखिए माइनस वन, और यहाँ पे क्या है माइनस, और यहाँ पे माइनस थ्री है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस थ्री का होल स्क्वायर प्लस। अब आगे देखिए यहाँ पे माइनस टू है, यहाँ पे हमने माइनस टू राइट किया, माइनस लिखिए, और यहाँ पे है क्या जीरो, तो इसका स्क्वायर कर दीजिए और सॉल्व करिए। माइनस वन प्लस थ्री, तो थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा टू, और टू का स्क्वायर करेंगे हो जाएगा फोर। और आगे देखिए यहाँ पे minus two minus zero, तो माइनस टू ही होएगा, तो माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस फोर, चार प्लस चार हो जाएगा आठ, और आठ को हम लोग लिख सकते हैं दो गुणे चार, और यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा टू रूट टू। और देखिए ए वाली साइड भी हमारे पास क्या आ गया टू रूट टू। तो चारों साइड्स क्या हो गए बराबर हो गए। लिखिए जो मैं बिंदु दिया गया था, बिंदुओं को जब हमने मिला करके चतुर्भुज बनाया तो इसके चारों साइड्स क्या हो गए बराबर हो गए। तो चारों साइड्स बराबर होने के कारण लिख दीजिए चारों साइड्स, चारों भुजाएँ, ठीक है, चारों भुजाएँ बराबर हैं, इसलिए जो मैं बिंदु दिए गए हैं, दिए गए बिंदु क्या है? इसलिए जो दिए गए बिंदु हैं एक वर्ग के शीर्ष हैं। लिख दीजिए, एक वर्ग, एक वर्ग के शीर्ष हैं। किसके शीर्ष हैं? वर्ग के शीर्ष हैं। क्यों वर्ग के शीर्ष हैं? क्योंकि इनकी चारों भुजाएँ बराबर हैं। तो कारण आपको मिल गया। चलिए अब हम लोग इस सेकंड नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं और देखते हैं सेकंड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स ये रहा आप लोगों के सामने सेकंड नंबर का क्वेश्चन। तो चलिए इस सेकंड नंबर के क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर के क्वेश्चन को, सेकंड नंबर के क्वेश्चन को आप लोग देखिए, यहाँ पे बिंदु में क्या दिया, माइनस थ्री फाइव। तो हम लोग लिखते भी चलते हैं। यहाँ पे देखिए इसको हमने पी मान लिया, माइनस थ्री फाइव है। यहाँ पे जो हमारा बिंदु है इसको हमने क्यू लिया और ये जो बिंदु हमारा क्यू है क्या है, थ्री वन है। तो इसको हमने यहाँ पे राइट किया थ्री वन। आगे देखिए यहाँ पे नेक्स्ट हमारा जो बिंदु है वो क्या है, जीरो थ्री। देखिए स्टूडेंट्स इस तरीके से लेकर के हम बना रहे हैं, अभी तो हमें पता नहीं चतुर्भुज है या नहीं है, अगर है तो कौन सा चतुर्भुज है, इसके लिए हमें चेक करना पड़ेगा। तो इसको मान लेते हैं हमारा क्या है, आर है, और ये जो बिंदु आर है इसका निर्देशांक क्या है, जीरो, इसका निर्देशांक है जीरो थ्री, और एक जो नेक्स्ट बिंदु है इसको हम मान ले रहे हैं क्या है, एस है, और ये जो बिंदु एस है इसका निर्देशांक क्या है, माइनस फोर है। तो इस तरीके से चलिए इन बिंदुओं को हम लोग मिला देते हैं। मिला दीजिए, आप बिंदुओं को मिलाइए। इस तरीके से हमारे पास आकृति मिली। चलिए अब हम लोग इनके बीच की दूरी निकालते हैं। तो पी क्यू क्या हो जाएगा, फॉर्मूला यूज कर दीजिए। पी क्यू के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, X two minus X one, तो ए हमारा एक्स टू एक्स वन हो जाएगा, ए हमारा एक्स वन वाई वन हो जाएगा। तो सॉल्व कर लीजिए, डायरेक्टली हम लोग सॉल्व करेंगे, फॉर्मूला आप लोगों को याद ही होगा। अब तीन में से माइनस तीन घटाइए, तो हमने तीन में से तीन घटा दिया, ठीक है, थ्री माइनस थ्री करना क्या है, तो यहाँ पे राइट करिए three minus three, X two minus X one, X two क्या है थ्री है, एक्स वन क्या है माइनस थ्री है, तो यहाँ पे होल स्क्वायर लिखिए प्लस वाई वन वाई टू क्या है, वाई टू का वैल्यू वन है, तो यहाँ पे वन राइट करिए माइनस, और यहाँ पे क्या है फाइव है, तो वन माइनस फाइव का होल स्क्वायर, और यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, थ्री माइनस थ्री करेंगे तो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे जीरो कर दीजिए, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होएगा तो जीरो रहने दीजिए। वन माइनस फाइव तो वन में से फाइव माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस फोर, और माइनस फोर का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा सोलह, एक में से पाँच घटाएंगे तो माइनस चार आएगा, माइनस चार का हमने स्क्वायर किया तो सोलह आ गया, सोलह में जीरो जोड़ेंगे क्या हो जाएगा सोलह, और इसका वर्गमूल ले लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा चार। समझ गए स्टूडेंट्स। चलिए अब हम लोग क्यू आर के बीच की दूरी निकाल लेते हैं। तो देखिए हमारा क्यू आर क्या हो जाएगा, क्यू आर देखिए क्या हो जाएगा, under root x two minus x one. देखिए क्यू आर निकाल रहे हैं तो x two y two x one y one, तो इसमें से आप इसको घटाइए तो हमने जीरो माइनस थ्री किया तो जीरो माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस, अब इसमें से आप इसको घटाइए तो थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर, तो हमारे पास क्या आ गया आप लोग देखिए, जीरो माइनस थ्री तो माइनस थ्री होएगा, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो माइनस तीन इंटू माइनस तीन प्लस नाइन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए तीन में से हमने वन घटा दिया तो तीन में से एक गया दो हो गया, और दो का स्क्वायर हमने किया तो चार हो गया, और यहाँ पे नौ चार क्या हो गया तेरह हो गया, अंडर रूट तेरह आ गया। चलिए अब हम लोग आर एस निकालते हैं, तो देखिए हमारा आर एस क्या हो जाएगा, आर एस देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक दूरी हमारे पास क्या आ गई चार, ए कितना आ गया अंडर रूट तेरह, और यहाँ पे देखिए ए कितना आएगा, इसको निकालते हैं, इसमें से आप इसको घटाइए माइनस वन, और यहाँ पे हो जाएगा जीरो माइनस वन माइनस क्या हो जाएगा जीरो का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा देखिए यहाँ पे माइनस यहाँ पे जीरो का होल स्क्वायर प्लस, आगे देखिए माइनस फोर माइनस थ्री, तो यहाँ पे लिखिए माइनस फोर माइनस थ्री का होल स्क्वायर, सॉल्व कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा माइनस वन माइनस जीरो तो माइनस वन ही होएगा, माइनस वन का स्क्वायर करेंगे वन प्लस माइनस चार माइनस तीन तो माइनस सात हो जाएगा, और माइनस सात का स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस सात का स्क्वायर करेंगे तो उनचास हो जाएगा, और उनचास में एक जोड़ेंगे क्या हो जाएगा पचास। तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया अंडर रूट फिफ्टी, यानी कि ए वाली जो दूरी है हमारे पास अंडर रूट फिफ्टी आ गई। चलिए स्टूडेंट्स हम लोग आगे देखते हैं।
चलिए हम लोग अब एस पी को निकाल लेते हैं, देखते हैं हमारे पास एस पी क्या आएगा। चलिए हम लोग एस पी निकालते हैं, तो देखते हैं एस पी क्या हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए इसके बीच की दूरी एक्स टू माइनस थ्री, तो यहाँ पे लिखिए माइनस थ्री माइनस, और यहाँ पे माइनस वन क्या हो जाएगा, plus one, minus minus plus का होल स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए फाइव माइनस और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यहाँ पे हो जाएगा फोर का होल स्क्वायर। सॉल्व कर लीजिए इसको, माइनस थ्री प्लस वन क्या हो जाएगा माइनस टू, और माइनस टू का स्क्वायर करेंगे तो फोर प्लस पाँच चार कितना हो जाएगा नौ, और नौ का स्क्वायर करेंगे कितना हो जाएगा इक्यासी, और यहाँ पे क्या हो गया इक्यासी चार पचासी, तो अंडर रूट कितना आ गया अंडर रूट एट्टी फाइव। तो स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ से देखिए ये जो हमारा एस पी है कितना आ गया अंडर रूट एट्टी फाइव आ गया, कितना आ गया अंडर रूट एट्टी फाइव। तो यहाँ से आप लोग क्या देख पा रहे हैं, जो हमारी साइड है पी क्यू, जो हमारी साइड से P Q is not equal है किसके, क्यू आर के। P Q is not equal है क्यू आर के, और यहाँ पे देखिए क्यू आर वो भी हमारा बराबर नहीं है किसके, एस आर के, यानी कि कोई भी साइड्स बराबर नहीं है। एस आर कितना है अंडर रूट फिफ्टी है, एस आर लिख दीजिए यहाँ पे, क्यू आर आर एस, तो यहाँ पर लिखिए आर एस, और ए भी हमारा बराबर नहीं है किसके, एस पी के, यानी कि कोई भी साइड्स बराबर नहीं है। तो यहाँ पर देखिए ए हमारी दूरी इतनी आई है फोर, और ए दूरी अंडर रूट तेरह है, ए अंडर रूट फिफ्टी, और ए कितनी आई है अंडर रूट एट्टी फाइव। तो चतुर्भुज तो बन रहा है, लेकिन कैसा है, विषमबाहु है। तो कैसा चतुर्भुज है, विषमबाहु चतुर्भुज, क्योंकि कोई भी साइड्स बराबर नहीं है और चतुर्भुज का जो कोई भी गुण होता है उस गुण को ये फॉलो भी नहीं कर रहा है। तो लिख दीजिए विषम बाहु चतुर्भुज। किसके शीर्ष हैं, विषम बाहु चतुर्भुज के।
तो चलिए स्टूडेंट्स अब हम लोग इसके थर्ड नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं थर्ड नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इसके थर्ड नंबर को सॉल्व करते हैं और देखते हैं थर्ड नंबर का सोल्यूशन क्या हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं बिंदु दिए गए हैं, ये जो बिंदु दिया इसको नाम दे देते हैं पी। पी क्या है, फोर फाइव है, और दूसरा बिंदु क्या है, क्यू। क्यू को हम लोग क्या ले रहे हैं, सेवन सिक्स। तो यहाँ पे राइट कर दीजिए सेवन सिक्स, और आर देखिए क्या है, बिंदु आर को हम फोर थ्री ले रहे हैं, तो यहाँ पे आप फोर थ्री राइट कर लीजिए। और जो हमारा बिंदु एस है, बिंदु एस देखिए क्या है, वन टू, तो यहाँ पे आप वन टू राइट कर लीजिए, वन टू राइट कर लीजिए, वन टू, और इन बिंदुओं को आप मिला दीजिए इस लाइन से, ऐसे मिला दीजिए। चलिए अब हम लोग इनके बीच की दूरी निकालते हैं। तो सबसे पहले हम लोग पी क्यू निकालते हैं। देखिए पी क्यू हमारा क्या हो जाएगा, पी क्यू निकालिए तो सेवन माइनस फोर कर दीजिए, क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। सेवन माइनस फोर हमने किया थ्री, थ्री का हमने स्क्वायर किया, प्लस सिक्स माइनस फाइव, तो सिक्स माइनस फाइव करें क्या हो जाएगा, वन, और वन का स्क्वायर। हम लोग दूरी के फॉर्मूले का यूज कर रहे हैं स्टूडेंट्स, डायरेक्टली कर दे रहे हैं, आप लोग कर लेना। तीन त्रिक का नौ हो जाएगा और एक का स्क्वायर करें एक, और नौ एक क्या हो जाएगा दस, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, अंडर रूट टेन। चलिए अब लोग क्यू आर निकालते हैं, पी क्यू हो गया, हम लोग क्यू आर निकालते हैं। क्यू आर देखिए क्या है, ए हमारा कितना आ गया है, अंडर रूट टेन। चलिए क्यू आर देखिए क्या हो जाएगा, अब ए हमारा X two Y two X one Y one, formula use करिए और सॉल्व कर लीजिए। फोर माइनस सेवन करेंगे तो फोर माइनस सेवन करेंगे माइनस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस थ्री माइनस सिक्स करेंगे तो तीन में से छः घटाएंगे तो माइनस थ्री, माइनस थ्री का स्क्वायर। यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन हो जाएगा, यहाँ पे माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन हो जाएगा, और नाइन नाइन कितना हो जाएगा, एट्टीन। तो यहाँ पे हमने लिखा अंडर रूट अठारह, अंडर रूट अठारह को हम लोग क्या लिख सकते हैं, नौ गुणे में दो, और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, थ्री इंटू में रूट टू। चलिए हमारा ए कितना आ गया, थ्री अंडर रूट टू। चलिए हम लोग आर एस निकाल लेते हैं। आर एस देखिए क्या हो जाएगा, आर एस इसमें से इसको घटाइए वन माइनस फोर, तो वन में से फोर घटाएंगे तो माइनस थ्री, तो माइनस थ्री का स्क्वायर प्लस टू में से थ्री घटाइए, टू में से थ्री घटाएंगे तो माइनस वन और माइनस वन का स्क्वायर। तो यहाँ से देखिए माइनस, चलिए राइट कर दीजिए, माइनस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन हो जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर करेंगे वन, और नाइन प्लस वन क्या आ गया टेन। तो यहाँ पे हमारे पास अंडर रूट टेन, ये कितना आ गया अंडर रूट टेन। चलिए अब हम लोग एस पी निकाल लेते हैं, देखते हैं एस पी क्या आ जाएगा। एस पी निकालिए, एस पी देखिए क्या हो जाएगा। S P four minus one, four minus one करेंगे थ्री, तो यहाँ से थ्री का स्क्वायर प्लस आगे देखिए पाँच में से दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा तीन, तीन का स्क्वायर सॉल्व कर लीजिए, तीन त्रिक का नौ कितना हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ, और यहाँ से तीन का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा नौ, नौ नौ क्या हो जाएगा अट्ठारह, और अट्ठारह को हम लोग कैसे लिख सकते हैं नौ गुणे दो, और नौ को हम लोग अंडर रूट नौ को हम लोग क्या लिखेंगे थ्री, थ्री रूट टू। तो स्टूडेंट्स आप लोग देखिए ए वाली साइड भी हमारी कितनी आ गई थ्री रूट टू। तो यहाँ पर आप लोग क्या देख रहे हो, आप लोग कुछ देख पा रहे हो, हमारा चतुर्भुज बन रहा है, लेकिन कैसा चतुर्भुज बन रहा है आप लोग इसको देखिए। यहाँ पे जो सम्मुख भुजाएं हैं वो क्या आ रही हैं, बराबर आ रही हैं। सम्मुख भुजा का मतलब अगर हम लोग पी क्यू के सम्मुख भुजा की बात करें तो पी क्यू की सम्मुख भुजा हमारी क्या है, आर एस है। तो पी क्यू हमारा बराबर है आर एस के, ए साइड बराबर है इसके और ए साइड बराबर है इसके। तो यहाँ से हम लोग कह सकते हैं जो पी क्यू आर एस है वो क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, क्योंकि समांतर चतुर्भुज की सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। लिखिए जो मैं बिंदु दिए गए हैं, लिखिए अतः बिंदु, आप लोग बिंदु का नाम लिख लीजिएगा, हम लिख दे रहे हैं ऐसे डायरेक्टली पी क्यू। पी का निर्देशांक क्या है, क्यू का निर्देशांक क्या, आप लोग राइट कर दीजिएगा पी क्यू आर तथा एस एक समांतर चतुर्भुज है। समांतर चतुर्भुज क्यों है, क्योंकि इसकी जो सम्मुख भुजाएं हैं वो बराबर हैं। समांतर चतुर्भुज है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन नंबर सिक्स को सॉल्व किया। चलिए अब लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। आप लोग इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। सॉल्व करने के लिए हमने फॉर्मूले का यूज़ किया, आप लोगों को फॉर्मूला याद हो गया होगा इसलिए हमने डायरेक्टली यूज़ कर दिया। चलिए हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व करते हैं और देखते हैं सेवन नंबर का सॉल्यूशन क्या हो जाएगा।
तो यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, यक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जो टू माइनस फाइव और माइनस टू नाइन से समदूरस्थ है। तो स्टूडेंट यहाँ पे हम लोग चलिए चतुर्थांश बना लेते हैं, तो बना लीजिए। और यहाँ पे आप लोग कुछ पॉइंट्स राइट कर दीजिए। यहाँ पे हमारा यहाँ का निर्देशांक क्या होता है, zero zero, one two three four five, ऐसे बना लीजिए सिक्स सेवन। इस तरफ देखिए नाइन तक चलना है, ठीक है। चलिए समझने के लिए हम लोग ऐसा बना ले रहे हैं, one two three four five six seven eight nine, और इस तरफ भी बना लीजिए one two three four five six seven. इस तरफ one two three four five six seven. ये हमारी कौन सी एक्सिस है, X, X dash, Y, Y dash. Right कर दीजिए स्टूडेंट। देखिए हमारा जो बिंदु two point, two minus five कहाँ पे होगा, देखिए एक्स अक्ष पे दो यूनिट, एक्स अक्ष पे कितना यूनिट, दो यूनिट, वाई पे कितना माइनस फाइव, तो माइनस फाइव कहाँ पे होगा, देखिए one two three four five, हमारा पॉइंट कहीं यहाँ पे होगा, टू माइनस फाइव कहीं यहाँ पे होगा। आगे देखिए minus two nine, minus two nine, X axis पे माइनस टू, तो एक्स अक्ष पे माइनस टू यहाँ पे होगा, और वाई अक्ष पे नाइन, वाई अक्ष पे नाइन समझिए कहाँ पे होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यहाँ पे कहीं होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम राइट कर दे रहे हैं माइनस टू नाइन, यहाँ पे हमारा बिंदु है, यहाँ पे हमारा बिंदु है, यहाँ पे इसके यहाँ पे होगा बिंदु, ठीक है। ये हमारा बिंदु टू नाइन हो गया, माइनस टू नाइन हो गया, और यहाँ पे हमारा बिंदु क्या है, टू माइनस फाइव है। हमको बताना क्या है, अब आप लोग इसको समझिए, एक्स अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए। हमें किस अक्ष पर बिंदु ज्ञात करना है, एक्स अक्ष पर बिंदु ज्ञात करना है जो टू माइनस फाइव, यहाँ पे देखिए टू माइनस फाइव और माइनस टू नाइन से समदूरस्थ है। तो हम मान ले रहे हैं, माना एक्स अक्ष पर वह बिंदु, एक्स अक्ष पर वह बिंदु क्या हो जाएगा, एक्स जीरो। एक्स जीरो क्यों होगा, क्योंकि अगर कोई भी बिंदु समझिए एक्स अक्ष पर इस तरीके से है तो एक्स अक्ष पे चली गई दूरी एक्स यूनिट हो जाएगी और वाई अक्ष पे चली गई दूरी क्या होती है, जीरो। तो इस तरीके से हम क्या मानेंगे, एक्स जीरो। अब माना एक्स अक्ष पर वह बिंदु क्या है, एक्स जीरो। अब यहाँ पे ए जो बिंदु है और ए जो बिंदु है क्या है, उस बिंदु से समदूरस्थ है। इसको भी स्टूडेंट्स आप लोग समझिए। यहाँ पे मान लिया हमारा बिंदु है, यहाँ पे ए हमारा माइनस टू नाइन है और यहाँ पे जो हमारा बिंदु है माइनस टू माइनस फाइव है। तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी समझिए, यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या हो जाएगी, बराबर हो जाएगी। यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी बराबर होगी। तो अगर हम, हमने जो बिंदु माना एक्स जीरो उसको हम पी मान लें, इसको हम लोग मिटा दें। अब आप लोग समझ गए होंगे हमें करना क्या है। चलिए समझ लीजिए एक लाइन में फिर से। अब ए जो हमारा बिंदु है, ए समझिए हमारा बिंदु टू माइनस फाइव हो गया ए वाला, और ए जो हमारा बिंदु है ए माइनस टू नाइन हो गया, और एक्स अक्ष पर हमने बिंदु क्या माना, एक्स जीरो, और ए जो बिंदु माना इसको हमने पी लिखा, इसको हमने क्यू मान लिया, इसको हमने आर मान लिया। अब समदूरस्थ है यानी कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी वो बराबर होगी यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की दूरी, तो दूरी बराबर दूरी, इसी फॉर्मूले का यूज करके हम लोग इसको सॉल्व कर लेंगे। तो हमारा क्या हो जाएगा, जो दूरी होगी क्यूपी की वही दूरी किसकी हो जाएगी, आरपी की। तो क्यू से पी के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, निकाल लीजिए, दूरी का फॉर्मूला यूज करिए। क्यू से पी के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, क्यू से पी के बीच की दूरी x two minus x one, x minus two का होल स्क्वायर लिखिए, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। नेक्स्ट देखिए क्या हो जाएगा, zero zero minus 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 क्या हो जाएगा, प्लस फाइव का होल स्क्वायर। आगे देखिए आरपी, आरपी के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, आरपी के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, यहां से देखिए एक्स माइनस टू का whole square, x minus two का होल स्क्वायर प्लस आगे क्या हो जाएगा, जीरो यहाँ पे देखिए हमारा क्या है, माइनस है, माइनस टू नाइन है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, प्लस। तो जीरो माइनस नाइन का होल स्क्वायर लिख दीजिए, जीरो माइनस नाइन का होल स्क्वायर। स्टूडेंट्स अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे और एक्स का मान निकालेंगे, तो हल कर लीजिए। देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से देखिए एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर है और यहाँ पे देखिए जीरो प्लस फाइव का होल स्क्वायर, तो जीरो प्लस फाइव फाइव हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर करेंगे पच्चीस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, तो इसको राइट कर दीजिए एक्स प्लस टू का होल स्क्वायर, और यहाँ से देखिए जीरो माइनस नाइन तो माइनस नाइन होगा, माइनस नाइन का होल स्क्वायर करेंगे तो नौ नौ क्या हो जाएगा, इक्यासी, क्या हो जाएगा, इक्यासी। चलिए हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं। ब्रैकेट को ओपन कर दीजिए, क्या हो जाएगा, x square plus four minus two a b, तो दो इंटू में ए का वैल्यू क्या है, एक्स है, और बी का वैल्यू क्या है, दो है, प्लस लिख दीजिए पच्चीस। यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, under root x plus two का होल स्क्वायर, तो यहाँ पे हो जाएगा x square plus y square, तो वाई का वैल्यू क्या है, दो है, तो दो दूनी चार। आगे देखिए क्या हो जाएगा, x square plus y square plus two x y, two into में एक्स का वैल्यू एक्स ही है और वाई का वैल्यू क्या है, दो है, प्लस इक्यासी। सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square plus four minus दो इंटू में दो दूनी चार माइनस चार एक्स, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस पच्चीस। आगे देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर और यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो दूनी चार एक्स, दो दूनी चार एक्स, और यहाँ पे देखिए चार प्लस इक्यासी कितना हो जाएगा, पचासी। तो यहाँ पे लिखे x square minus four x, पच्चीस चार कितना हो जाएगा, उनतीस, तो यहाँ पे आप ट्वेंटी नाइन राइट कर दीजिए। और यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पर x square plus four x plus पचासी, तो दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए, दोनों तरफ हम लोग स्क्वायर कर सकते हैं, वर्ग कर सकते हैं। तो लिखिए वर्ग करने पर वर्ग कर दीजिए, देखिए क्या बचेगा, x square minus four x plus twenty nine यहाँ पर हो जाएगा, और यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, x square plus four x plus पचासी, और यहाँ से देखिए स्टूडेंट्स एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस फोर एक्स है, यहाँ पे प्लस फोर एक्स है, तो इस माइनस फोर एक्स को आप इस तरफ लेकर के आइए, तो माइनस फोर एक्स आप इस तरफ लेकर के आएंगे तो यहाँ पे चार एक्स है, और माइनस फोर एक्स इधर आएगा तो यहाँ पे भी चार एक्स हो जाएगा। और यहाँ पे है ट्वेंटी नाइन और इस एट्टी फाइव को आप इस तरफ लेकर के आइए तो माइनस एट्टी फाइव हो जाएगा। हल कर लीजिए, हल करिए इसको, देखिए क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स। यहाँ पर देखिए पचासी माइनस उनतीस, पाँच में से नौ घटाएंगे नहीं जाएगा, पंद्रह में से नौ घटाएंगे तो छः हो जाएगा। और देखिए यहाँ पे बचा सात, सात में से दो घटाइए कितना हो जाएगा, सात में से हमने दो घटाया पाँच आ गया, यहाँ पे माइनस। और यहाँ पे देखिए चार चार क्या हो जाएगा आठ, तो चार एक्स चार एक्स आठ एक्स, यहाँ पे देखिए आठ के आठ और आठ सौ छप्पन, एक्स इज इक्वल टू कितना आ गया माइनस सात। अब स्टूडेंट्स आप लोग देखिए यहाँ पे हमने बिंदु माना था, एक्स अक्ष पर बिंदु क्या माना था एक्स जीरो, और एक्स का वैल्यू हमारे पास क्या आ गया सेवन, तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा माइनस सेवन जीरो। वह बिंदु क्या है जो क्यू और आर से समदूरस्थ है, तो वो बिंदु हमारा माइनस सेवन जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा माइनस सेवन जीरो। तो लिखिए अतः वह बिंदु माइनस सेवन जीरो है। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप लोगों को स्मार्टली सोच के सॉल्व करना है। अतः लिख दीजिए, अतः वह बिंदु माइनस सेवन जीरो है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने क्वेश्चन नंबर सेवन को सॉल्व किया। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन नंबर एट को सॉल्व करते हैं और देखते हैं एट नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने है, आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। तो क्वेश्चन में कह रहा है वाई का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु, यहाँ पे हमें बिंदु दिया है, बिंदु क्या दिया है पी, और पी का वैल्यू कितना दिया है टू माइनस थ्री, और जो दूसरा बिंदु हमें क्यू दिया है और जो बिंदु क्यू है उसका निर्देशांक टेन वाई दिया है, के बीच की दूरी दस मात्रक है। यानी कि ये जो बिंदु P है क्यू है इसके बीच की दूरी कितना है दस मात्रक। हमें बीच की दूरी दिया है और हम लोग फॉर्मूला जानते हैं। लिखिए बिंदु P और Q के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, जो दिया है आप लोग लिख लीजिएगा। हमें जो बिंदु दिया है वो क्या है P टू माइनस थ्री, और जो दूसरा बिंदु दिया है Q वो क्या है टेन वाई, और इसके बीच की दूरी हमें दी गई है, बीच की दूरी यानी कि हमें पी क्यू दिया है कितना दस मात्रक।
तो बीच की दूरी का हम लोग फॉर्मूला भी जानते हैं, तो पी क्यू के बीच की दूरी क्या हो जाएगी, निर्देशांक दिया है, तो फॉर्मूला हम लोग जानते हैं x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, और यहाँ से पी क्यू का वैल्यू में दस दिया है तो दस राइट कर दीजिए। X two minus x one, x two क्या है देखिए, x two minus x one. Students आप लोग इसका विपरीत इस तरीके से भी कर सकते हो। सुनिए, under root x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, आप लोग इस फॉर्मूले का भी यूज कर सकते हो। आप लोग एक ही याद करना ताकि कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे एक्स टू क्या हो जाएगा दस, तो यहाँ पे लिखिए दस minus x one, x one क्या है दो है, तो दो का whole square plus y two क्या है, यहाँ पे ध्यान से देखिए वाई टू का वैल्यू वाई है, तो यहाँ पे वाई लिखिए, वाई वन क्या है माइनस थ्री, तो यहाँ पे माइनस थ्री लिखेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री का होल स्क्वायर। सॉल्व कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, दस में से दो घटाएंगे तो आठ, आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ। यहाँ पे देखिए इसको ओपन कर दीजिए, A square plus B square, B क्या है थ्री, तो नाइन का थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, plus two A B, two into में ए, ए क्या है वाई है और बी का वैल्यू क्या है थ्री है। इसको सॉल्व कर लीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से वाई स्क्वायर प्लस तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तो यहाँ पे छः वाई प्लस चौंसठ प्लस नौ, तो चौंसठ प्लस नौ कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री। आगे देखिए अब हम लोग वर्ग करेंगे इस करणी को हटाने के लिए, लिखिए वर्ग करने पर दोनों तरफ वर्ग कर दीजिए, दोनों तरफ वर्ग कर दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा, देखिए क्या होगा स्टूडेंट्स, वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा दस का स्क्वायर, और यहाँ पर इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा करणी हट जाएगी, तो बचेगा क्या y square plus six y plus seventy three. दस का स्क्वायर करेंगे तो दस दाम सौ, यहाँ से y square plus six y plus seventy three, तो इस सेवेंटी थ्री को आप इस तरफ भेजिए तो सौ प्लस तिहत्तर इधर आएगा तो माइनस तिहत्तर हो जाएगा, y square plus six y. सौ में से सेवेंटी थ्री घटा दीजिए, देखिए कितना हो जाएगा, दस में से तीन गया सात, और यहाँ पे क्या बचा नौ, और नौ में से सात गया दो, is equal to y square plus six y. इस ट्वेंटी सेवन को इस तरफ भेजिए तो क्या हो जाएगा y square plus six y minus twenty seven, इधर क्या हो जाएगा जीरो।
यहाँ पे देखिए y square plus six y minus twenty seven is equal to zero आ गया। अब हम लोग इसका क्या करेंगे स्टूडेंट्स, गुणनखंड। तो गुणनखंड कर दीजिए। तो इस सत्ताईस को इस तरीके से ब्रेक करिए, जोड़ने या घटाने के बाद सिक्स आना चाहिए। तो अगर हम लोग नौ गुणे तीन कर दे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, सत्ताईस। लेकिन हमें यहाँ पे माइनस सत्ताईस प्लस सिक्स चाहिए, प्लस सिक्स यहाँ पे अगर हम लोग नाइन इंटू माइनस थ्री कर दे तो हो जाएगा माइनस सत्ताईस, और नौ में से तीन घटा देंगे छः आ जाएगा। सॉल्व कर लीजिए, देखिए गुणनखंड हो गया वाई स्क्वायर प्लस नौ वाई माइनस तीन वाई माइनस सत्ताईस इज इक्वल टू जीरो. और यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, y हमने कॉमन किया तो बचा क्या, y प्लस नाइन, और यहाँ पे हमने क्या कॉमन किया, थ्री, माइनस थ्री हमने कॉमन किया, यहाँ पे बचा y plus nine is equal to zero. अब देखिए y plus nine हमारा यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, तो y प्लस नाइन कॉमन हो जाएगा और बचेगा क्या, y minus three is equal to zero. अब अगर हमारा y plus nine is equal to zero है तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस नाइन। इस नाइन को इधर भेजेंगे तो माइनस नाइन। और इसी तरीके से देखिए अगर हमारा y minus three is equal to क्या है, जीरो, तो क्या हो जाएगा, तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री। y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स हमें y का मान बताना था, तो y का वैल्यू हमारे पास माइनस नाइन तथा थ्री है, तो लिख दीजिए अतः y बराबर माइनस नाइन तथा थ्री है। तो इस तरीके से स्टूडेंट्स हमने y का वैल्यू निकाला। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। स्टूडेंट्स आप लोग क्वेश्चन नंबर नाइन को पढ़िए। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कहा जा रहा है, यदि Q जीरो वन, तो यहाँ पर समझिए हमारे पास क्या है, बिंदु Q जीरो वन है और ये जो बिंदु Q जीरो वन है बिंदुओं P of five minus three, तो यहाँ पे समझिए P of five minus three है और R of x six, समझिए are of x six हमारा यहाँ पे है, यहाँ पे बिंदु राइट कर दीजिए, ये हमारा बिंदु है क्या, आर क्या है, एक्स सिक्स है, से समदूरस्थ है। ए वाला जो बिंदु Q है इस बिंदु से और इस बिंदु से क्या है, समदूरस्थ है। समदूरस्थ का मतलब कि यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो बराबर है यहाँ से यहाँ तक की दूरी। और देखिए क्या करना है, हमें x का मान निकालना है। यहाँ पे जो आप x देख रहे हो, हमें इस x का मान बताना है। और देखिए दूरियां क्यू आर और पी आर भी ज्ञात कीजिए। यहाँ पे ये जो दूरी क्यू आर है, देखिए ये जो दूरी क्यू आर है, ये जो दूरी क्यू आर है, हमें इस दूरी क्यू आर को भी बताना है कि क्यू आर क्या होगा। और आगे में पी आर भी बताना है, यानी कि ए वाली दूरी इसके इसके बीच की दूरी क्या होगी, हमें इस दूरी को भी बताना है। तो चलिए स्टूडेंट्स, इस प्रश्न को हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं सॉल्यूशन क्या होगा। तो हमें बिंदु दिया गया है क्यू, क्यू क्या है, जीरो वन है, और जो हमारा बिंदु पी है, बिंदु पी क्या दिया है, फाइव माइनस थ्री, और बिंदु आर हमें क्या दिया है, एक्स सिक्स दिया है। हमें क्या क्या निकालना है, हमें x का वैल्यू बताना है क्या होगा, और हमें जो क्यू आर है, क्यू आर बताना है क्या होगा, और जो पी आर है, पी आर को भी बताना है। तो चलिए स्टूडेंट्स, हम लोग इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो चलिए अब देखिए, जब ए बिंदु इसके समदूरस्थ है, ए बिंदु समदूरस्थ है ना इसके इसके, तो यहाँ की जो दूरी होगी बराबर होगी इसके बीच की दूरी, यानी कि इनके जो बीच की दूरी होगी, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी होगी वो बराबर होगी इसके इसके बीच की दूरी के। तो यहाँ से जो हमारी दूरी होगी पी क्यू, यहाँ पे लिखिए जो दूरी क्यू पी क्यू पी है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी यहाँ से यहाँ तक की दूरी के बराबर होगी क्यू आर की, क्योंकि समदूरस्थ है। तो दूरी का फॉर्मूला आप लोग यूज कर लीजिए। दूरी का फॉर्मूला क्या होता है, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर अंडर रूट में। तो रख दीजिए। चलिए x two minus x one, five minus zero कर दीजिए, फाइव माइनस जीरो का whole square plus minus three minus one, minus three minus one का होल स्क्वायर बराबर में देखिए क्या हो जाएगा, x माइनस जीरो का होल स्क्वायर, लिखिए x माइनस जीरो का whole square plus six minus one का होल स्क्वायर अब यहाँ से देखिए क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, फाइव माइनस जीरो तो फाइव, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। आगे देखिए माइनस थ्री माइनस वन तो माइनस फोर और माइनस फोर का स्क्वायर सोलह। आगे x माइनस जीरो का whole square, x minus zero करिएगा तो x और x का स्क्वायर करेंगे तो x square, six minus one five और फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव। यहाँ पे देखिए ऐड कर लीजिए पच्चीस दस पैंतीस, पैंतीस छः इकतालीस, तो हो जाएगा अंडर रूट फोर्टी वन और यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस में पच्चीस। अब आगे देखिए स्टूडेंट्स, हम लोग इसका वर्ग कर सकते हैं, ठीक है, दोनों तरफ वर्ग कर लीजिए। तो लिखिए वर्ग करने पर दोनों तरफ वर्ग कर लीजिए, क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा forty one is equal to x square plus पच्चीस, और यहाँ से इस फोर्टी वन को आप इस ट्वेंटी फाइव को इस तरफ भेज दीजिए, ठीक है, या फिर फोर्टी वन को इस तरफ भेज दीजिए, कुछ भी कर लीजिए, हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस माइनस फोर्टी वन और यहाँ पे क्या हो जाएगा जीरो, एक्स स्क्वायर प्लस पच्चीस माइनस इकतालीस, तो यहाँ पे लिखिए एक्स स्क्वायर पच्चीस में से इकतालीस घटाइए तो कितना आ जाएगा माइनस सोलह, यही आ गया। चलिए आगे देखिए, तो इस माइनस सोलह को इस तरफ भेजिए तो x square is equal to क्या हो जाएगा सोलह, और x बराबर क्या हो जाएगा अंडर रूट सोलह, और x बराबर क्या हो जाएगा सोलह का वर्गमूल ले लेंगे चार हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास x का वैल्यू क्या आ गया फोर आ गया है। तो x का मान हमें निकालना था तो लिखिए अतः x बराबर चार है, लिखिए अतः x is equal to four है। तो x का वैल्यू चार आ गया। स्टूडेंट देखिए x is equal to चार प्लस माइनस चार भी हम लोग लिख सकते हैं, लिख दीजिए। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोग अंडर रूट सोलह का वर्गमूल लेंगे तो हमारे पास क्या आएगा चार आएगा, लेकिन इसके लिए आप लोग कुछ इस तरीके से भी इसको हल कर सकते हो।
देखिए अब यहाँ पे क्या है, A square minus B square, तो A square minus B square इसको कुछ इस तरीके से लिख दीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस फोर का स्क्वायर इस तरीके से हो गया। और इसको हम लोग एक्स माइनस फोर, देखिए A square minus B square जब होता है तो इसको हम लोग ए प्लस बी और ए माइनस बी राइट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक्स माइनस फोर और एक्स प्लस फोर हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको हम लोग लिखेंगे, अगर हमारा x minus four is equal to zero है तो x is equal to चार, फिर अगर हमारा x plus four is equal to zero है तो x बराबर क्या हो जाएगा, माइनस चार। तो इस तरीके से x का वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगा, प्लस माइनस फोर। तो हमें x का मान निकालना था तो x का मान हमारे पास a आ चुका है। और स्टूडेंट देखिए हमें क्या निकालना है, हमें क्यू आर और पी आर भी निकालना है। तो चलिए हम लोग क्यू आर और पी आर निकालते हैं। तो चलिए हम लोग क्यू आर निकाल लेते हैं। क्यू आर देखते हैं क्या हो जाएगा। यहाँ पे x के स्थान पर हम लोग एक बार x के स्थान पर एक बार प्लस फोर लेकर के सॉल्व करेंगे और एक बार माइनस फोर। तो इसका निर्देशांक आप लोग राइट कर लीजिए क्या हो जाएगा। चलिए हम लोग प्लस फोर लेकर के सॉल्व कर रहे हैं तो प्लस फोर सिक्स हो जाएगा एक निर्देशांक, और इसका दूसरा निर्देशांक क्या हो सकता है, माइनस फोर और सिक्स। तो देखिए हमारा क्यू आर क्या हो जाएगा, क्यू आर एक बार हम लोग इस पर निकालेंगे तो क्यू आर निकालिए, देखिए क्या हो जाएगा। तो यहाँ से देखिए क्यू आर निकालना है तो x two minus x one का होल स्क्वायर करिए। क्यू आर निकालना है तो x two minus x one का होल स्क्वायर करिए, माइनस फोर प्लस जीरो, तो लिखिए माइनस फोर प्लस जीरो का होल स्क्वायर प्लस, आगे देखिए सिक्स माइनस वन का होल स्क्वायर करिए, देखिए क्या हो जाएगा, सिक्स माइनस वन का होल स्क्वायर हमने किया, क्या हो जाएगा, माइनस चार प्लस जीरो, तो माइनस चार हो जाएगा, माइनस चार का स्क्वायर करेंगे तो चार चौके सोलह हो जाएगा, प्लस यहाँ पे छः में से एक घटाएंगे पाँच हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर करेंगे पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस दस पैंतीस छः कितना हो जाएगा, फोर्टी वन हो जाएगा। तो क्यू आर हमारे पास कितना आ गया, अंडर रूट फोर्टी वन आ गया। स्टूडेंट्स अगर आप लोग इस प्लस चार को लेकर के भी सॉल्व करेंगे तब भी आपके पास कितना आना है, अंडर रूट फोर्टी वन, क्योंकि रख करके देख लीजिए यहाँ पे लिखेंगे फोर प्लस में लिखेंगे तो स्क्वायर तब भी वही होगा।
तो चाहे आप इसको लेकर के सॉल्व करिए, चाहे आप इसको लेकर के सॉल्व करिए, आपके पास इनके जो बीच की दूरी है वो बराबर ही आएगी। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट सॉल्व करते हैं। तो इसके लिए हम लोग सॉल्व करते हैं, देखिए। चलिए अब हम लोग क्या निकालते हैं, पी आर। तो देखते हैं पी आर क्या हो जाएगा। अब पी आर देखिए, एक बार हम लोग इस पर निकालेंगे माइनस फोर सिक्स पर पी आर, तो लिख लीजिए क्या है, five five minus five minus three minus four six के बीच की दूरी निकालते हैं। तो यहाँ से देखिए हमें निकालना क्या है, पी आर, तो माइनस फोर माइनस फाइव कर दीजिए, minus four minus four minus five का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे देखिए सिक्स और यहाँ पे माइनस थ्री है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो हो जाएगा सिक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर। सॉल्व कर लीजिए, माइनस चार माइनस पाँच माइनस नाइन माइनस नाइन का होल स्क्वायर तो नौ नौ इक्यासी हो जाएगा। यहाँ पे देखिए सिक्स प्लस थ्री नाइन हो जाएगा और नाइन का स्क्वायर क्या हो जाएगा एट्टी वन। तो इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, इसको देखिए क्या लिख सकते हैं, इक्यासी प्लस इक्यासी, तो ए क्या है टू टाइम्स ऑफ इक्यासी है ना, twice times of eighty one, और एट्टी वन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट एट्टी वन को क्या लिख सकते हैं नाइन। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया नाइन रूट टू। जो पी ऑफ आर, जो पी आर है माइनस फोर सिक्स पर क्या आ गया नाइन रूट टू। चलिए अब ये जो पी आर है हम लोग प्लस फोर सिक्स पर भी निकालेंगे, तो पी आर देखिए बिंदु चार छः पे क्या हो जाएगा, पी आर देखिए चार छः पर इसके बीच की दूरी निकालनी है, चार माइनस पाँच का होल स्क्वायर लिखिए, चार माइनस पाँच का whole square plus six minus six minus minus three, minus minus plus हो जाएगा ना। सॉल्व कर लीजिए, चार माइनस पाँच क्या हो जाएगा माइनस वन, और माइनस वन का होल स्क्वायर कर दीजिए, छः प्लस तीन नौ हो जाएगा, नौ का स्क्वायर कर दीजिए, और यहाँ से क्या हो जाएगा वन, और नौ नौ इक्यासी, और इक्यासी एक क्या हो जाएगा बयासी, अंडर रूट बयासी। ए हमारा किस बिंदु पर आया है, बिंदु चार छः पर, और ए हमारा किस पर आया है माइनस फोर सिक्स पर। तो स्टूडेंट्स हमें क्यू आर और पी आर निकालना था, एक्स का वैल्यू निकालना था, हमने निकाल दिया। तो लिख दीजिए अतः x is equal to plus minus four तथा जो हमारा ये जो दूरी है क्यू आर, क्यू आर कितना है, क्यू आर का वैल्यू देखिए क्या है, अंडर रूट फोर्टी वन, तथा जो हमारा पी आर है, पी आर क्या है, पी आर हमारा है नाइन रूट टू, और क्या है P R, nine root two है, अंडर रूट एट्टी टू है। पी आर का हमारे पास दो वैल्यू आया है। यही हमारा सॉल्यूशन हो गया। तो चलिए स्टूडेंट्स इसके नेक्स्ट नंबर पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन हमारा दस नंबर स्टूडेंट्स आप लोगों के सामने, आप लोग इसको पढ़िए और सॉल्व करने की कोशिश करिए। तो क्वेश्चन नंबर टेन को देखिए स्टूडेंट्स, इसका सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। कह रहा है एक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए कि बिंदु एक्स वाई, यहाँ पे ये जो हमारा बिंदु एक्स वाई है, ये जो बिंदु एक्स वाई है, बिंदुओं तीन सिक्स, यहाँ पे बिंदु हमारा थ्री सिक्स है और minus three four, minus three four से क्या है, समदूरस्थ हो, यानी कि ये जो बिंदु है इस बिंदु से और ये जो बिंदु है इस बिंदु से क्या हो, समदूरस्थ हो, यानी कि इसके बीच की जो दूरी है वो बराबर है इसके बीच की दूरी के। तो स्टूडेंट्स इसको हम नाम दे देते हैं पी क्यू आर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ पे समदूरस्थ हैं, यानी कि ये जो दूरी है पी क्यू वो बराबर किसके होगी, पी आर के। तो लिख दीजिए जो जो दिया है आप लोग इसको राइट कर लीजिए, हमने मान लिया है, माना जो बिंदु है क्या है पी ऑफ एक्स वाई और क्या है क्यू ऑफ थ्री सिक्स है और आर क्या है हमारा माइनस थ्री फोर है। अब समदूरस्थ हैं, इसके बीच में संबंध बताना है और रिलेशन हमें मिला क्या कि इसके बीच की जो दूरी है वो बराबर होगी इसकी दूरी के, तो दूरी बराबर दूरी, यानी कि जो हमारी पी क्यू के बीच की दूरी है वो बराबर है पी आर के बीच की दूरी के। तो फॉर्मूला अप्लाई कर दीजिए, देखिए क्या हो जाएगा। फॉर्मूला लिखिए पी क्यू यानी कि x two minus x one का whole square plus y two minus under root under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो थ्री माइनस एक्स का होल स्क्वायर कर दीजिए, थ्री माइनस एक्स का whole square plus six minus y का whole square, six minus y का होल स्क्वायर। हम फॉर्मूला ही अप्लाई कर रहे हैं।
आगे देखिए, अब minus three minus x, minus three minus x का whole square plus four minus y का होल स्क्वायर, फोर माइनस वाई का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, सॉल्व करिए, ओपन कर दीजिए इसको, तीन का स्क्वायर करेंगे तो नौ हो जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, A square plus B square, यहाँ पे माइनस है तो minus two A B, minus लिखिए टू इंटू में ए का वैल्यू क्या है थ्री और बी का वैल्यू क्या है एक्स, प्लस लिखिए, इसको ओपन करिए तो छचमक क्या हो जाएगा छत्तीस प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा, माइनस टू इंटू में ए, ए का वैल्यू है सिक्स और बी, बी का वैल्यू है वाई। चलिए आगे देखिए, अब आप लोग इसके लिए देखिए A square minus B square, तो इसका स्क्वायर करिए, माइनस थ्री का स्क्वायर किया हमने तो क्या हो जाएगा, माइनस थ्री का स्क्वायर करिए तो नाइन हो जाएगा। A square minus B square, B क्या है एक्स है, तो एक्स का स्क्वायर किया हमने। अब देखिए क्या हो जाएगा, माइनस क्या हो जाएगा टू ए, ए का वैल्यू क्या है माइनस थ्री है, तो यहाँ पे आप माइनस थ्री राइट करोगे, टू ए बी का वैल्यू क्या है एक्स है, तो यहाँ पे आप एक्स राइट कर दीजिए, plus A square plus B square minus two A B हो गया। अब इसके लिए देखिए क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए फोर माइनस वाई का होल स्क्वायर, फोर का स्क्वायर करेंगे तो चार चौके सोलह प्लस वाई का स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे देखिए A square plus B square minus two A B, तो यहाँ पे लिखिए टू इंटू में ए, ए का वैल्यू क्या है फोर, टू ए इंटू में बी और बी का वैल्यू क्या है वाई, तो यहाँ पे वाई राइट कर दीजिए और इसको स्टूडेंट्स आप लोग सॉल्व कर लीजिए। चलिए सबसे पहले हम लोग इसी को सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे नाइन है और नौ सोलह कितना हो जाएगा पच्चीस, तो यहाँ पे हमने पच्चीस राइट किया। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर हमने राइट किया। यहाँ पे देखिए वाई स्क्वायर है, हमने वाई स्क्वायर को राइट किया। यहाँ पे देखिए दो तिया छः एक्स, दो तिया छः एक्स, लेकिन यहाँ पे माइनस है, यहाँ पे माइनस है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स, और यहाँ पे देखिए दो चौके आठ वाई माइनस आठ वाई, सारी चीजें हो गई स्टूडेंट्स। चलिए हम लोग इस तरफ चलते हैं।
अब आप लोग यहाँ पर ध्यान से देखिए, यहाँ पे नाइन है, यहाँ पे छत्तीस है, तो छत्तीस नौ कितना हो जाएगा, पैंतालीस। यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर राइट कर दीजिए। यहाँ पे देखिए क्या है, वाई स्क्वायर, तो इस वाई स्क्वायर को भी राइट कर दीजिए। यहाँ पे देखिए दो तिया छः एक्स माइनस सिक्स एक्स, और यहाँ पे देखिए दो छंग बारह वाई माइनस बारह वाई। अब हम लोग क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे। लिखिए ये जो करणी यहाँ पर है, इस करणी को हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर करते हैं। लिखिए दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने पर क्या हो जाएगा, करणी हट जाएगी, तो बचेगा क्या, पैंतालीस प्लस, आप लोग समझिए अगर हमारे पास कुछ इस तरीके से है और इसका हम स्क्वायर कर दे तो हमारे पास यही आता है, तो हमने इसका स्क्वायर किया, इसका स्क्वायर किया, तो ये करणी हट जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए राइट कर दीजिए पैंतालीस plus x square plus y square minus six x minus बारह वाई इज इक्वल टू पच्चीस plus x square plus y square plus six x minus eight y. अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी प्लस एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे प्लस एक्स स्क्वायर है, तो plus x square plus x square से कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे देखिए वाई स्क्वायर इस वाई स्क्वायर से कैंसिल हो गया कि नहीं हो गया, हो जाएगा। चलिए अब आप आगे देखिए, यहाँ पे है पैंतालीस और इस पच्चीस को आप इधर लेकर के आइए तो माइनस पच्चीस हो जाएगा। आगे देखिए इस माइनस सिक्स एक्स को आप उधर भेजिए तो यहाँ पे प्लस सिक्स एक्स है, ये इधर आएगा तो यहाँ पे भी प्लस सिक्स एक्स हो जाएगा। यहाँ पे माइनस एट वाई है और ये माइनस बारह वाई इधर आएगा तो प्लस बारह वाई हो जाएगा। और स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए छः छः क्या हो जाएगा, बारह एक्स। यहाँ पे देखिए प्लस बारह वाई है माइनस एट वाई है तो यहाँ पे क्या बचेगा, प्लस फोर वाई। और यहाँ पे पैंतालीस में से आप पच्चीस घटा दीजिए तो क्या बचेगा, बीस। अब यहाँ पे चार हमको कॉमन दिख रहा है सब जगह पे, बीस को क्या लिख सकते हैं, चार गुणे पाँच। और यहाँ पे देखिए हमने यहाँ से चार कॉमन किया तो बचा क्या, थ्री एक्स प्लस वाई, और ए फोर इस फोर से कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास आ क्या जाएगा, three x plus y is equal to five. क्या आ गया, three x plus y is equal to five. यही हमारा क्या हो गया, रिलेशन हो गया, three x plus y is equal to five. अथवा इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, थ्री एक्स प्लस वाई, इस पाँच को इधर लेकर के आइए, माइनस पाँच इज इक्वल टू जीरो। और स्टूडेंट देखिए हमें क्या बताना था, देखिए हमें x और y में संबंध बताना था, और कैसा संबंध बताना था कि जो x y है, बिंदु x y है three six minus three four से समदूरस्थ हों। तो इसके लिए जो हमारा रिलेशन आया है वो क्या आया है x और y में, three x plus y minus five is equal to zero. और ये स्टूडेंट्स यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो माय डियर स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया और ये जो हमारी प्रश्नावली थी हमने इस प्रश्नावली को भी समाप्त किया। तो चलिए स्टूडेंट्स, आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए स्टूडेंट्स, आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.